Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग community pharmacy एंड मैनेजमेंट का नेक्स्ट चैप्टर यानी कि चैप्टर नंबर 4, ठीक है ना, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं communication skills. बातचीत करने के जो स्किल होते हैं, तरीके होते हैं, आप एज अ फार्मासिस्ट प्रोफेशनली एक पेशेंट से कैसे बात करेंगे। काफी सारी चीजें यहां पे आप लोगों को पता है, बस ये भी चैप्टर वेरी इंपॉर्टेंट, क्यों? ये आपके प्रोफेशन के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। जब आप अगर एज ए फार्मासिस्ट जॉब करेंगे या अपनी community pharmacy खोलेंगे तो आपको एक पेशेंट से किस तरह से पेश आना है, ये चीज आपको यहां पे सीखनी पड़ेगी। अदरवाइज हो सकता है आपकी community pharmacy उतनी अच्छी ना चले। ठीक है, बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो मैंने कहा जैसे कि बहुत सारी चीजें हैं जो आप लोगों को पता होंगी, लेकिन हमको उसको लिखना कैसे है एग्जाम पर्पज से, आओ देखते हैं, समझते हैं, और काफी इंटरेस्टिंग चीजें भी हैं इसके अंदर। तो स्टार्ट करते हैं कम्युनिकेशन स्किल। तो हम सबको पता है कम्युनिकेशन स्किल क्या होता है, बातचीत, है ना, एक दूसरे से हम लोग क्या करते हैं, अपनी इंफॉर्मेशन उसे देते हैं और अपनी उसकी इंफॉर्मेशन खुद लेते हैं। एक तरह से कम्युनिकेशन स्किल यही होता है। लेकिन यहां पर अगर हम एग्जैक्ट डेफिनेशन की बात करें तो क्या कह रहा है, communication skill is the exchange of information. Communication skill is the exchange of information. Information का आदान प्रदान या ideas between a pharmacist and a patient. Pharmacist और पेशेंट के बीच में या केयर गिवर। केयर गिवर मतलब जो पेशेंट के साथ आया हुआ है। तो कहीं ना कहीं फार्मासिस्ट और पेशेंट की बातचीत के बारे में यहां पे सारी बातें होने वाली हैं। A good communication makes the treatment easier. अगर कम्युनिकेशन अच्छा है तो इससे इलाज, ट्रीटमेंट आसान हो जाता है। एंड इंप्रूव पेशेंट कॉम्प्लियंस, और कहीं ना कहीं पेशेंट का कॉम्प्लियंस क्या कर जाता है, इंक्रीज कर जा रहा है, ठीक है ना। तो उम्मीद कर रहा हूं ये बात समझ रहे होंगे कि पेशेंट कॉम्प्लियंस क्या होता है। क्लियर है बातें? ओके, तो क्लियर हो गया डेफिनेशन। वही मैंने कहा, वही सारी चीजें हैं इसमें, पेशेंट और फार्मासिस्ट के बीच की बातें होंगी और एक वर्ड बार बार आएगा, हो सकता है यहां पर पेशेंट कॉम्प्लियंस। तो पेशेंट कॉम्प्लियंस वही होता है जो हम लोग हमेशा पढ़ते हुए आ रहे हैं कि पेशेंट क्या हो, जब बातचीत करने के बाद पेशेंट को जब भरोसा हो जाता है कि हाँ ये दवाई बिल्कुल मेरे लिए सटीक है, अगले इंसान ने बिल्कुल मेरा ध्यान रखा और मेरे लिए बहुत सारी अच्छी बातें समझी हैं, तो मैं भी बिल्कुल जैसा उसने कहा है मैं ठीक वैसा ही करूंगा, उसी टाइम पे खाऊंगा, वैसी एक्सरसाइज करूंगा, क्या चीज नहीं खाने को बोली है वो चीज नहीं खाऊंगा, वगैरह वगैरह। मतलब ओवरऑल सिचुएशन जो बातें बोली गई है क्या करनी है और क्या नहीं करनी है, कैसे खाना है कैसे नहीं खाना है, वो सब बातें किसके अंदर आ जाती हैं, पेशेंट कॉम्प्लेंस के अंदर आ जाती हैं। उनको फिर से रिपीट कर दिया जिन लोगों को नहीं पता। आगे आते हैं, types of communication की बात करें तो हम सबको पता है कम्युनिकेशन की नॉर्मल बात करें तो दो टाइप की है, वर्बल यानी कि मौखिक और अमौखिक, ठीक है ना। मौखिक जो मैं बातचीत कर रहा हूं और नॉन वर्बल में क्या होता है, बिना बातचीत के आप कई बार एक आदमी का आइडिया लगाते हैं कि अरे यार ये आदमी प्रोफेशनल होगा, अरे बेकार आदमी है, अरे है ना, बिना देखे उसके हाव भाव से बात करने के तरीके से, ड्रेसिंग सेंस से जो आप आइडिया लगाते हैं, वो सब चीजें क्या होती हैं, नॉन verbal communication होता है, ठीक है। आओ समझते हैं फटाफट। तो verbal communication क्या कह रहा है, it is the communication using words, शब्दों का इस्तेमाल होगा, स्पीच, शब्द कह लो स्पीच कह लो, between the pharmacist and the patient. तो verbal communication, language play important role in the verbal communication. Language का बहुत अहम रोल होता है। मान लो आप किसी बड़े शहर में, अपने लोकल एरिया में तो, तो दिक्कत नहीं है, आप किसी बड़े शहर में होते हैं जहां पे अलग अलग स्टेट से लोग आकर के बसे हुए और लैंग्वेज कई बार अलग होती है। मान लो एक फार्मासिस्ट साउथ का है और नॉर्थ इंडिया का आदमी आ गया, तो बातचीत करने में थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है। तो लैंग्वेज एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। It makes exchange of information easier. अगर लैंग्वेज एक समान है तो इंफॉर्मेशन का आदान प्रदान आसान हो जाता है। It is the most common method of communication between the health care provider and the patient. Health care provider, उम्मीद है आप बात समझते होंगे, हेल्थ केयर प्रोवाइडर कौन होते हैं, सब हो गए, फार्मासिस्ट, फिजिशियन, आरएमपी, डेंटिस्ट, सब उसके अंदर आते हैं। तो ये लैंग्वेज बात करने से सबसे मतलब पुराना तरीका एक तरह का। नॉन verbal communication देखो, it is the exchange of information और आइडियाज यूजिंग गेस्चर, हाव भाव से, है ना। आप किसे मिल रहे हैं, हंस के मिल रहे हैं, उससे पूछ रहे हैं भाई ठीक हो ना, और कैसे, मतलब क्या है, कोई ज़्यादा दिक्कत तो नहीं है, आओ बैठो बैठो यहाँ पर, मैं आपका रीडिंग वगैरह लेता हूँ। तो आप जब इस तरह से किसी पेशेंट से बात कर रहे हैं, पेशेंट को लगता है कि यार है मेरी, मेरे को भी पूछ रहा है मेरे को, ठीक है ना। प्लस एक तो बोलचाल का तरीका हो गया, प्लस अब आप एज ए फार्मासिस्ट किसी पेशेंट के पास गए, ठीक है ना, और आप एक वेल फॉर्म ड्रेस में हैं और जाकर के जैसे उसके पास जाते हैं, ठीक है, तो देख के कहता है कि अच्छा ये इंसान फार्मासिस्ट होगा या कोई अच्छा इंसान होगा, अच्छा इंसान in the sense medical field से रिलेटेड इंसान होगा जो कि मेरे साथ बातचीत करने आया। तो गेस्चर, ठीक है ना, फेशियल एक्सप्रेशन, आप उसे मुस्कुरा के बात कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, आई मूवमेंट्स कैसे हो रहे हैं, पोस्चर कैसा है, आप पोस्चर थोड़ा ठीक होकर बात कर रहे हो, आप सामने वाले पेशेंट से बात कर रहे हो, हाँ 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 ठीक, ऐसे करके <laughs> बात कर रहे हो, तो भाई समझ में आ जाता है कि इंसान इंटरेस्टेड है या नहीं है, ठीक है। बॉडी मूवमेंट्स कैसे हैं, ठीक है, पेशेंट से बात कर रहे हो, कान खुजा रहे हो, अच्छा ठीक है दद्दू ठीक, हाँ ठीक, हम समझ लिए आपका, आप दवाई खाएंगे <laughs> ऐसे करके, तो बॉडी मूवमेंट का बहुत बड़ा रोल रहता है, ठीक है। It is useful for disable people, ये खास करके डिसेबल पीपल। तो नॉन वर्बल में डिसेबल मतलब कोई गूंगा है, बहरा है, ठीक है ना, इस टाइप से, आ, या चाइल्ड, बच्चों के लिए गेस्चर है ना, हाथों से ही मुस्कुरा रहे हैं, और समझा रहे हैं, हाथों से ही समझा रहे हैं इशारा कर करके, ठीक है। और एल्डरली पीपल, जो लोग सुनने में थोड़ा सा सक्षम नहीं होते हैं, that have difficulty in hearing, understanding verbal language. तो नॉन वर्बल लैंग्वेज कहाँ कहाँ काम आती है, हमने देखा बच्चों में, एल्डरली पीपल में, या जो लोग डिसेबल्ड हैं, हैंडीकैप है। अब देखो नॉन verbal communication में देखो कितना अच्छे लग रहा है भाई साहब, ठीक है। तो अब आपने सुबह उठे, हेयर ड्रेस नहीं किया, हेयर नहीं किया है ना, बाल लंबे लंबे हैं बने हुए हैं आप, क्या वो एक ओल्ड स्टाइल हीरो स्टाइल लंबे लंबे बाल बने हुए हैं, घूम आ गए हैं एकदम इस तरह से, तो वो सब चीजें अपने प्रोफेशन में नहीं होती हैं। तो बाल प्रॉपर कटे हुए होते हैं, है ना, शेव आपकी क्लीन होती है, वार्म स्माइल, जब आप मुस्कुराएँ और तब मिलेंगे किसी से या पेशेंट से मिल रहा है तो आपके चेहरे पे एक स्माइल होनी चाहिए कि उसको लगना चाहिए कि हाँ वो इंसान इस मुस्कुराने से ना एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाता है। फील ऑफ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, फॉर्मल ड्रेस होनी चाहिए, ठीक है। जो एक वहाँ पे ड्रेस होता है, एक आप अगर आप वहाँ पे फार्मासिस्ट हैं तो आपके पास एक फॉर्मल ड्रेस पक्का होनी चाहिए। फर्म हैंडशेक, अगर आप किसी पेशेंट से मिल रहे हैं तो और हाथ मिला रहे हैं तो ऐसा होना लगना चाहिए कि हाँ वार्म वेलकम सा हुआ है, ठीक है। करेक्ट बॉडी पोस्चर, ये सब चीजें नॉन verbal communication में होती है। इन सब चीजों से एक पेशेंट समझता है कि हाँ जो अगला इंसान है वो उसका जो इंपैक्ट पड़ेगा आपके ऊपर, ये सब चीजें अगर सही होंगी तो कहेगा कि हाँ ये जो फार्मासिस्ट है ये मेरे को सही रहा, सही सलाह दिया है और सारी बातें सही से जो कर रहा है वो मेरी भलाई के लिए कर रहा है, ठीक है। कुछ और चीजें समझें हम लोग, इसको थोड़ा सा और अलग लेवल पे लेके जाएं तो नॉन वर्बल लैंग्वेज में कौन कौन आएगा, बॉडी कॉन्टैक्ट, शेकिंग हैंड, आप किस तरह से हाथ मिला रहे हैं, पोस्चर है ना, एग्जाम्पल स्लाउचिंग, लूज बूझ है या एकदम फर्म हो, कैसे हो, ठीक है। फेशियल एक्सप्रेशन, ठीक है, गुस्से में आप बात कर रहे हो, फ्रॉन गुस्सा दिखा रहे हो, अपीयरेंस, आप कैसे हो, well dress, neat and clean हो कि नहीं हो, closeness, coming too close to someone, ठीक है। अब मान लो कोई फीमेल है, आप बहुत पास चले गए हो, मान लो कोई फीमेल है, हो जाता है कई बार कि आपको ध्यान नहीं रहता है और बात करते करते एकदम पास में खड़े हो गए तो हो सकता है उसे अनकंफर्ट लगे, या इवन कोई मेल भी हो, वो चाहता है कि आप दूर रह के बात करें, लेकिन आप एकदम काफी पास चले गए हो, नहीं समझ में आ रहा उसको कुछ थोड़ा सा। आई मूवमेंट कैसे हैं, ठीक है, आंखें कितनी झपका रही हैं आपकी, हेड मूवमेंट, नोडिंग, हाँ ना कैसे कर रही है, ये सब चीज़ें हाथ के अंदर आती हैं, है ना। साउंड्स, आप बात करते हो हंस रहे हैं या कोई और चीज़ का साउंड है। हेड हैंड मूवमेंट, आप बात करते हुए ऐसे ऐसे कर, मतलब हाथ ऐसे नहीं हिला रहे हो, ऐसे कर रहे हो, फिर ऐसे कर रहे हो, तो हाथ का जो मोशन होते हैं। और ways of talking, pause, stress on words, आप जब बात करते हो, जैसे मैं एक्सप्लेन करता हूं तो कुछ शब्दों को बहुत तेज से या पॉज करके फिर उनको बोलता हूं तो चीजें अच्छे से समझ में आती है ना। तो सेम चीज आपका नॉन verbal communication में रहता है। तो ये सारी चीजें आप लिख के आ सकते हैं कि नॉन verbal communication के अंदर क्या क्या चीजें हैं। अभी इसको हम थोड़ा सा और डिटेल में देखेंगे, ठीक है। आगे आते हैं, अब कुछ एक्सप्रेशन की बात करें और उससे निकलने वाले मीनिंग की बात करें। लीनिंग बैक इन चेयर, आप चेयर में से आराम से पीछे टिका के बैठे हुए। यॉनिंग, जमाई ले रहे हो, ठीक है। लुकिंग एट क्लॉक, अब बात पेशेंट से बात करते जा रहे हो, घड़ी की तरफ देखते जा रहे हो, इसका मतलब क्या है, ठीक है। और शिफ्टिंग और शफलिंग फीट, बार बार पैरों को हिला रहे हो, तो साफ साफ दिख रहा है। ये सारे जो चीजें बताई आप खुद बता दो क्या हो रहा है, यानी कि अगला इंसान बोर हो रहा है या थका हुआ है या आप में इंटरेस्ट नहीं रखता या उसमें सब्र नहीं है कि वो चाहता जल्दी जल्दी हो हम जाए यहाँ से, ठीक है ना। तो देखो ये चीज आप लोग समझते हो ना, एज ए फार्मासिस्ट आपको समझ नहीं, आप सोचते हो अगला वाला इंसान को कुछ नहीं पता, सब पता है। एक गांव का में अगर कोई एक ऐसा इंसान भी आ गया है, शहर का ना हो भले ही, या एक ऐसा इंसान है चाहे शहर का हो चाहे गांव का हो, अगर वो इंसान अनपढ़ है, तुमको लाख वो अनपढ़ हो और बिल्कुल मतलब चीजों के बारे में नहीं पता हो, लेकिन आपकी इन फिजिकल एक्टिविटी को देखते हुए कोई भी इंसान हो, बच्चा हो, बूढ़ा हो, कोई भी हो, वो समझ जाएगा कि आप इंटरेस्टेड हैं या नहीं है। बहुत इसीलिए नॉन वर्बल लैंग्वेज बहुत मायने रखती है। आप स्माइल कर रहे हैं, नोडिंग कर रहे हैं एग्रीमेंट में, अच्छा ओके, तुम बोलते जा रहे हो हम्म हम्म, तो उसको लग रहा है कि आप उसकी बात सुन रहे हो। कीपिंग आई कांटेक्ट, आप लगातार उसकी आंखों में घूरना नहीं है, बात करते जाना, आंखों में कांटेक्ट बना के रखना है। और लीनिंग फॉरवर्ड, और जैसे है ना करके बैठे हुए हैं, अगर बैठ करके अच्छा हाँ सुन रहा हूँ, जैसे ना आगे झुक के किसी बात को आप सुन रहे हैं, तो आप जब आगे झुके हुए तो आप दिख रहा है कि इंटरेस्टेड हो किसी में। ये सब चीज़ तो सबको पता है बेटा, आप लोगों को पता है लाइफ में, मतलब ये तो फार्मासिस्ट ही नहीं, आप कहीं ना कहीं पर ऐसा हुआ होगा कि सामने वाला इंसान इंटरेस्ट है या नहीं है, या आपके लिए वो बोर हो रहा है, आपको समझ नहीं रहा है, ये सब चीज़ें आपको भी समझ में आ जाती होंगी। इंटरेस्ट, इंथ्यूजियाज्म, एग्रीमेंट, ह्यूमर, ठीक है, यानी कि वो इंटरेस्ट भी दिखा रहा है, एनर्जाइज भी है, आपकी बातों से एग्री भी रख रहा है, ये सारी तमाम बातें आ जाएंगी। अब एक और तरह का वो, वो देखें अगर हम लोग, अवॉइडिंग आई कॉन्टैक्ट, वो आंखें नहीं मिला रहा है, फ्रॉनिंग, स्क्रैचिंग हेड, गुस्से में है चेहरा, बात कर रहा है, बाल सर खुजा रहा है, पर्सिंग लिप्स, है ना, इस टाइप मतलब चीजें क्या है, तो इसका मतलब क्या है, कंफ्यूजन है, वो आपकी बातों को डिसएग्रीमेंट कर रहा है, वो लगता है वो उसके दिमाग में क्या चल रहा है, अरे यार ये फालतू बात कर रहा है, ऐसा थोड़ा ना होता है, मतलब पेशेंट के लिए ऐसा सोच रहा है फार्मासिस्ट, ऐसा हो सकता है। सप्रेसिंग थॉट्स, है ना, यानी कि और फीलिंग्स, एंगर, सस्पिशन, वो गुस्से में हो सकता है, हो सकता है वो उसे कुछ संदेह हो आपकी बातों को लेकर के। सप्रेसिंग थॉट्स और फीलिंग, हो सकता है अपने विचारों को वो दबा रहा हो किसी वजह से, आपसे मतलब बात नहीं करना चाह रहा है। तो ये तमाम चीजें हैं। तो देखो ये सब चीजें नॉन verbal communication की ना तमाम बातें, यानी कि नॉन verbal communication के ऊपर अगर आ जाए तो एक, दो और फिर इस तरह से क्या चीजें इंडिकेट हो रही हैं, अभी आगे और भी है। तो नॉन वर्बल के ऊपर अगर क्वेश्चन आया था पांच नंबर में तो बहुत सारा लिख सकते हो, अदरवाइज तीन नंबर से ज्यादा वैसे आता नहीं है, ठीक है, क्लियर है बातें। Next, types of non verbal communication, वही सारी चीजें, gesture, facial expression, eye contact, physical contact और बॉडी पोस्चर, वही सारी बातें आ गई यहां पर।
लिखने के पर्पज से। Gesture, expression using hand and head is known as gesture, है ना। हाथ को और सर का जब मोशन हम करते हैं वो गेस्चर कहलाता है। Gesture uses different sign using hand and other body parts, ठीक है, वो सब बातें वही सब यहाँ लिख सकते हो। Facial expression express the mood emotion with the eyes and mouth giving the dominant sign. <coughs> चेहरे के जो एक्सप्रेशन होते हैं, आप स्माइल कर रहे हो, आई कॉन्ट, आई कॉन्टैक्ट कर रहे हो, ठीक है ना, सॉरी फेशियल एक्सप्रेशन में आई कॉन्टैक्ट नहीं है, फेशियल एक्सप्रेशन मूड और इमोशन, आप हंस के बात कर रहे हो, चेहरे पे गुस्सा है, किस टाइप का आपका फेस का एक्सप्रेशन है वो क्या कर रहा है, डोमिनेंट। और जो आपका मुंह होता है वो एक डोमिनेंट साइन होता है नॉन verbal communication का। Eye contact, eye contact encourages patient to express and continue. अगर आप आई कॉन्टैक्ट कायदे से कर रहे हैं तो वो पेशेंट को एक वो देता है कि वो पेशेंट ये समझेगा कि अगला इंसान मेरे में इंटरेस्टेड है और मेरी बीमारियां सुनना चाहता है, मेरी बातें सुनना चाहता है, ठीक है। Uh, continue the communication, whereas avoiding eye contact make communication gap. अगर आप आई कॉन्टैक्ट नहीं कर रहे हैं तो एक कम्युनिकेशन गैप क्रिएट हो जाता है, फिर पेशेंट भी सोचता है यार अगला इंसान मेरे में इंटरेस्टेड ही नहीं है, मेरी बीमारी में इंटरेस्टेड नहीं है, मेरे को लेकर के इंटरेस्टेड नहीं है, तो मैं उसको अपनी बातें क्या बताऊं। Physical contact, physical contact is one of the means of pleading to what is spoken, however cultural variation should be accounted. Physical contact है ना, जैसे कि हम लोग, अ, थपकी दे देते हैं, हाथ मिला लिया, है ना, इस टाइप की चीज़ें होती हैं कि कोई बात नहीं है, चलो अच्छी, अच्छी बात है, या चलो कोई बात नहीं ऐसा हो गया, थपकी दे दी, तो ये ठीक है। इससे क्या है, physical contact is one of the means of the pleading. Plead करना एक तरह से किसी को खुश करने वाली बात होती है, करके शाबाशी दे दे, चलो कोई बात नहीं, इस टाइप से हो गया। लेकिन हालांकि cultural variation should be accounted. Cultural variation कई बार होता है ना, एक दूसरे को टच करना कल्चर में नहीं माना जाता है, तो उसको भी ध्यान में रखा जाता है। बॉडी पोस्चर की तो बात हम आगे और डिटेल में करेंगे। Different body posture with different meaning allow patient to communicate easily without word. अलग अलग बॉडी के पोस्चर होते हैं, खड़े हुए ऐसे, हाँ भाई बताओ, अच्छा जी बताइए, है ना, अच्छा जी बताइए, हाँ बताओ, दो बॉडी पोस्चर यही दिखा दिए मैंने आपको। तो ये क्या है, बातें हैं। तो इसमें आप गेस्ट अलग अलग लिखना चाहते हैं types of non verbal communication में, तो गेस्चर, फेशियल एक्सप्रेशन, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं ये वही सारी चीजें हैं जो मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन, एक्सप्लेन करी तुम लोगों को, ठीक है ना, तो वो सारी चीजें आ जाएंगी। क्लियर है? अब elements of effective communication with patient, यानी कि जो हमारे पास हेडिंग है हमारे पास सिलेबस में एक इंटरेक्शन विद पेशेंट, आप पेशेंट से इंटरेक्ट कैसे करेंगे। वर्बल नॉन वर्बल खत्म हो गया हमारे पास, अभी वो डिटेल में अलग से अलग आएगा टॉपिक। फिलहाल ये था कि वर्बल और नॉन verbal communication होते क्या हैं, वो एक छोटी सी डेफिनेशन पढ़ के हमने खत्म कर दी है। अब बात आती है एक हेडिंग की, how you will interact with a patient, जब पेशेंट से आप इंटरेक्ट कैसे करेंगे। तो करने का तरीका क्या है, ऑब्वियसली बात है, इसके कुछ पार्ट्स हैं, जैसे कि पेशेंट टाइटल्स, यानी कि इसमें क्या करना है, एड्रेस पेशेंट प्रॉपरली। आपको पेशेंट को प्रॉपरली एड्रेस करना है। एड्रेस मतलब हेलो मिस्टर, हेलो मिसेस, या उसका नाम लेकर के हेलो श्याम, हेलो राम, ठीक है ना। Ask patient how he और she want to be address, या आप पूछ सकते हैं क्या मैं आपको आपके नाम से बुला सकता हूं, ठीक है ना। तो ये सब चीजें आपको करनी पड़ेंगी, जिससे क्या है कि उसको भी लगता है कि अच्छा मेरे से परमिशन ले रहा है, ठीक है। कंफ्यूज्ड, डिसओरिएंटेड, कोई अगर कंफ्यूज्ड है या डिसओरिएंटेड है और सेडेटेड है, मतलब नशे में है, दवा ववा का असर है, person better to be addressed by first name. जो कंफ्यूज लोग हैं या जिन्होंने दवा का असर है, कुछ नशे में है करके, तो वो बेटर है कि आप उनको, उनको पहले नाम से बुलाएं। जैसे किसी का नाम है, मान लो <coughs> जैसे राजकुमार किसी का नाम है, तो हम उसे राज राज करके बुला लेंगे, ठीक है ना। किसी का नाम है रवि सिंह, तो हम उसको रवि बोलेंगे, उसको सिंह नहीं बोलेंगे। फिर बात समझ में आ रही है। Now respected for, respect for patient. तो पहला हो गया, जब आप किसी पेशेंट से इंटरेक्ट करने जाते हैं तो उसको कुछ हिस्से हैं। सबसे पहले आप पेशेंट टाइटल, यानी कि आप उसको बुलाएंगे कैसे, आपको ये समझना है। फिर आपको समझना है कि आपको उसकी रेस्पेक्ट रखनी है पेशेंट की, यानी कि respond to patient as a person not a prescription user. आपको एक इंसान की तरह उससे डील करना है, ना कि अरे मरीज है, ऐसे नहीं देखना है, ठीक है। मेंटेन प्रोफेशनलिज्म, जो आपने प्रोफेशनलिज्म सीखी है, यानी कि जैसे कि आप इस समय यहाँ सीख रहे हैं, मैं आपको सारी बातें सिखा रहा हूं, तो कहीं ना कहीं थ्योरेटिकल मैं आपको सिखा रहा हूं, प्रैक्टिकल तो नहीं सिखा रहा, लेकिन यहां मैं आपको थ्योरेटिकल सिखा रहा हूं कि आपको किस तरह से पेश आना है, तो आप उसको पूरा मेंटेन रखेंगे। Avoid exchange of personal information, कोशिश करेंगे उसकी लाइफ की पर्सनल इंफॉर्मेशन या अपनी लाइफ की पर्सनल इंफॉर्मेशन आप शेयर नहीं करेंगे। डोंट पास जजमेंट, उसकी बातों को लेकर के आप किसी टाइप का जजमेंट नहीं देंगे, अरे यार तुमने ऐसा किया था तो, तो गलती है तुम्हारी फिर तो ये <laughs> ठीक है, उसे गलती ठहरा दिया तुमने कतई, तो ये सारे काम नहीं करने। हो जाता है ना, पेशेंट के चोट लग जाती है, बाइक से आया बंदा, उसने बताया कि भैया चोट लग गई, बाइक से गिर गए थे, हम कट मार रहे थे, कहता अरे यार तुम तो नालायक हो, तुम तो कतई कट मार के जा रहे थे वहां से, तुम्हारी गलती है। तो ये काम नहीं करना है, है ना। <laughs> आपको क्या बोलना है, हो जाता है कहीं कहीं गलती से हो गया होगा, धोखे से हो गया होगा, तो इस टाइप से चीजें को करना है, आपको डील करना है। नाउ रेस्पेक्ट होगी पेशेंट की। फिर क्वेश्चनिंग टेक्निक, अब आप उससे सवाल भी करोगे तो आपके क्वेश्चन ओपन एंडेड होने चाहिए, रैपिड सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चन होना चाहिए, don't interrupt patient. Open ended का मतलब है जैसे कि मान लो आप पेशेंट से कुछ पूछ रहे हैं, क्या आपने दवाई टाइम पे खाई, पेशेंट ने कहा हाँ या ना बोल देगा वो, तो ये खत्म, हाँ या ना में आंसर खत्म, ये हो गया क्लोज क्वेश्चन, ओपन एंडेड। आप दवाई पे आ, क्या आप जैसे ना इसी चीज को पूछेंगे कि क्या आप समय पे दवाई ले पाए, तो वो बोलेगा नहीं ले पाया क्योंकि, एक क्वेश्चन पूछ रहा है ली कि नहीं ली, ठीक है ना। तो आप दूसरा सवाल कर रहे हैं कि क्या आप समय पे दवाई लेने में सक्षम रहे, एक इस तरह से सक्षम रहे मतलब यहाँ पे एक सक्षम रहने का मतलब क्या हो गया, हो सकता है किसी वजह से आप ना रह पाए हो, तो यानी कि उसको वो बताएगा फिर कि मैं समय पे नहीं ले पाया क्योंकि शायद मैं लेट उठा था, मैं उस दिन भूल गया था, कुछ काम में बिजी हो गया था, तो वो अपनी पूरी बात रखेगा। ओपन एंड का मतलब है सवाल हाँ या ना में खत्म नहीं होना चाहिए। रैपिड सीक्वेंस ऑफ क्वेश्चन, एक के बाद एक मिलते हुए क्वेश्चन होने चाहिए, जो सीक्वेंस होता है क्वेश्चन, यानी कभी कुछ पूछ रहे हो कभी कुछ पूछ रहे हो, ठीक है। और जब पेशेंट अपनी बात बोल रहा हो तो उसे आप इंटरप्ट नहीं करेंगे, उसको बीच में टोकेंगे नहीं, उसको अपनी पूरी बात कह लेने दो, उसके बाद फिर उससे आगे की बात करो। नाउ फिर पेशेंट को इंस्ट्रक्शन दोगे, यानी कि एसेस पेशेंट नीड, पेशेंट की जरूरत क्या है, क्यों आया है वो, या दवाइयां उसकी चल रही हैं तो किस हिसाब से चल रही हैं, कुछ भी हो सकता है। अब पेशेंट की क्या जरूरत है, control the amount of the information given, जो आप उसे इंफॉर्मेशन दे रहे हैं बहुत ज्यादा मत दे दो, अपना मतलब पूरा फार्मेसी का ज्ञान मत दे दो उसको, <laughs> लिमिट में रखना है, ऐसी इंफॉर्मेशन देनी है, ठीक है। एसेस पेशेंट लर्निंग, ये भी देखो कि आखिर पेशेंट ने क्या सीखा, पेशेंट ने जो तुमने चीजें उससे बातचीत करी है उस दौरान जो बात आप समझाना चाह रहे हो क्या वो सीख गया, वो बातें समझ गया। डिटरमाइन पेशेंट ऑब्जेक्टिव, फिर पेशेंट का ऑब्जेक्टिव को भी सोचा कि पेशेंट किस उद्देश्य से आया है यहाँ पर और क्या चाहता है वो। ऑब्वियसली बात है, तुम लोग कहोगे सर वो तो आया अपना बीमारी लेकर के आया, बेटा बीमारी के साथ साथ कई बार और चीज़ें भी होती हैं। पेशेंट ठीक होने तो आता ही है कई बार, लेकिन कई बार कुछ उसके मन में कुछ और भी विचार होते हैं, है ना। तो ये एक पेशेंट ही समझ सकता है। जैसे एक छोटा उदाहरण दें, पेशेंट ठीक होने तो गया ही है, फिर वो चाहता है कि मुझे सब कुछ पता चल जाए। ये कई बार उसके दिमाग में होता है कि यार यार ये गोलियां ठीक कैसे करेंगी, और दोपहर में दो बजे बोली मैं चार बजे खा लूँ तो कोई दिक्कत तो नहीं है। तो उसका उद्देश्य क्या है, वो कई बार सारी चीज़ें मन में सवाल होते हैं, ठीक है। फिर पांचवा है appreciating differences in an individual's perspective. दो पेशेंट की बीमारियां एक हैं, ठीक है ना, इसको ही बुखार इसको ही बुखार, लेकिन दोनों का नजरिया अलग है, ठीक है ना। दोनों आए बुखार की दवा लेने के लिए, हो सकता है एक को मलेरिया हो एक को टाइफाइड हो, ऐसा भी हो सकता है, दोनों को बुखार है। तो appreciate differences in individual perspective, यानी कि अगर इसके थॉट्स अलग हैं थोड़े से और इसके थॉट्स अलग हैं, एक कहता है भाई हम तो टाइम से खाएंगे, एक कहेगा थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, या उसके कुछ और कंडीशंस हो सकती है। तो हर एक पेशेंट को अलग तरीके से डील करना, ये नहीं अच्छा तुम्हें ही बुखार है तुम्हें ही बुखार है दोनों एक जैसे हो, ठीक है तुम्हारी बात सुन ली तुम्हारी बात सुन ली, बात एक ही हो गई, ऐसा नहीं करना है। हर किसी को सेपरेटली समझना है, हर किसी से सेपरेटली बात करनी है। ये नहीं कि इसको बुखार था तो इसने जो बातें बोल दी वो इसके लिए मान ली, ऐसा नहीं करना है।
ठीक है, तो यहाँ पे बोल रहा है patient may be concerned about, हो सकता है पेशेंट कंसर्न्ड हो, कंसर्न मतलब आ, किसी चीज के लिए आप कहते हैं ना चिंतित होना किसी चीज के लिए, तो patient may be concerned about, patient चिंतित हो सकता है the seriousness of their illness. हो सकता है एक पेशेंट चिंतित हो कि या ज्यादा विचारमय हो कि उसकी इलनेस बहुत ज्यादा सीरियस है, उसको लेकर के बातचीत करना चाहता हो, अपनी बीमारी को लेकर के सारी बातें, उसे दवाई से मतलब नहीं कह रहा, दवाई तो मैं खा ही लूंगा, पहले मेरे को मेरी बीमारी के बारे में सब कुछ समझा दो, होती कैसे, क्या हो गया, मेरे को कहां से लग गई, है ना। एक पेशेंट ये भी हो सकता है। Talking about an embarrassing condition, हो सकता है उसकी कोई बीमारी ऐसी हो, ठीक है ना, जेनिटल पार्ट्स की हो, जेनिटल पार्ट्स के आसपास की बीमारी, और वो उसको बात करने में एम्ब्रेसिंग फील कर रहा है, ठीक है, तो तो पेशेंट में भी कंसर्न अबाउट, तो हमको ये समझना है कि पेशेंट किस चीज को लेकर के चिंतित है और किसको लेकर बात करना चाह रहा है। अंडरगोइंग ट्रीटमेंट, या हो सकता है पेशेंट कह रहा है कि मुझे सब पता है कि मेरी क्या बीमारी है और क्या दवाइयाँ खानी है, अब जो मेरा ट्रीटमेंट चल रहा है इसके बारे में जरा बताओ, कब तक चलेगा, कितनी कितनी गोलियां और खानी पड़ेंगी, बीच में क्या चेंज होगा कि नहीं होगा, ऐसे तमाम सवाल हो सकते हैं। How the illness will affect their quality of life और their family, वो पूछ सकता है कि सब कुछ ठीक, मुझे सब पता है, बस ये बता दो कि जो ट्रीटमेंट चल रही है मेरी या बीमारी है, ये मेरी लाइफ को कैसे अफेक्ट कर रही है या किस तरह से अफेक्ट करेगी। तो बताएगा कि ये जो बीमारी है ऐसा ऐसा हो सकता है तुम्हारे साथ, कि इस बीमारी की वजह से ऐसा ऐसा हो, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि पेशेंट किस चीज को लेकर के आपसे बात करने को इच्छुक है। Not making themselves understood, ठीक है, उसे बातें नहीं समझ में आ रही हैं कुछ, ऐसा भी हो सकता है। Not being able to understand the clinician's response, जो क्लिनिशियन का रिस्पॉन्स है वो उसके समझ में नहीं आ रहा है। वेस्टिंग द क्लिनिशियन टाइम, या वो क्लिनिशियन का टाइम वेस्ट कर रहा है, ठीक है। तो पेशेंट में भी कंसर्न अबाउट, तो पेशेंट किस चीज को लेकर कंसर्न है, किस चीज को लेकर बात करना चाहता है, आपको ये चीज दिमाग में रखनी है और फिर उसके हिसाब से, यानी कि हर एक पेशेंट को आपने अलग ही लेना है। सेम केस सेम कंडीशन, मान लो दो पेशेंट है, दोनों को मलेरिया है, लेकिन उसके बावजूद दोनों से अलग अलग बात करेंगे। हो सकता है वो एक मलेरिया के बारे में जानना चाहता हो, एक ट्रीटमेंट के बारे में जानना चाहता हो, तो डिपेंड करेगा। ये बात समझ में आ रही है? आगे आते हैं, क्लिनिशियन में भी फोकस्ड ऑन, ठीक है, appreciating differences on individual perspective. इसी के अंदर एक पेशेंट का कंसर्न हो सकता है, दूसरा क्लिनिशियन का फोकस हो सकता है, यानी कि क्लिनिशियन चाहता है कि भाई टाइम बोलेगा भैया देखो हर पेशेंट, मेरे पास पेशेंट बहुत आ रहे हैं, आपको पेशेंट को इतना ही टाइम देना है, दो से तीन मिनट या पांच मिनट, इससे ज्यादा टाइम नहीं देना है, ठीक है, ये भी आपको समझना पड़ेगा।
Taking a case history, clinician may focused on taking a case history, यानी कि क्लिनिशियन फोकस हो सकता है कि पेशेंट की आप केस हिस्ट्री पे ज्यादा ध्यान दोगे, हिदायत दे देगा फार्मासिस्ट को। या starting treatment as soon as possible, वो फोकस होगा कि ट्रीटमेंट जो है कितना जल्दी स्टार्ट हो जाए। Their own lack of knowledge, उसकी खुद की जो नॉलेज की कमी है। The symptoms, signs and underlying pathology, क्या क्या साइन है, सिम्टम्स है और अंडरलाइंग पैथोलॉजी क्या है उसकी, ठीक है। Assumption based on previous visit, या फिर फोकस कर सकता है उन अजम्पशन, एजम्पशंस पे जो पेशेंट प्रीवियस विजिट कर गया है, उसके आधार पे वो एजम्पशंस ले लेगा और अपना काम आगे बढ़ा देगा, ठीक है ना। तो क्लिनिशियन में भी फोकस्ड ऑन, क्लिनिशियन इन सब बातों पर फोकस हो सकता है, उसके आधार पर फार्मासिस्ट को हिदायत दे सकता है कि आपको इस तरीके से डील करना है, ठीक है। तो चीजें डिपेंड करती हैं पेशेंट के आधार पर और क्लिनिशियन के आधार पर फार्मासिस्ट काम करता है। ओके, फिर छठा पॉइंट आता है इसके अंदर मेडिकल जार्गन, यानी कि translate commonly used pharmacy and medical terminology to lay terminology, avoid slangs, ठीक है ना। ट्रांसलेट जो कॉमनली यूज्ड pharmacy और मेडिकल टर्मिनोलॉजी है जो कि आम आदमी को भी समझ में आ जाए, ठीक है ना, उसको इस्तेमाल करें। ले टर्मिनोलॉजी, ले मतलब जो <coughs> रोजमर्रा की लाइफ में हम लोग जैसे हम कहते हैं ना कि मान लो कोई बीमारी होती है तो हम डायस्टोलिक और सिस्टोलिक प्रेशर बोल देते हैं, नहीं आ रहा किसी को डायस्टोलिक सिस्टोलिक प्रेशर समझने में, हम कह रहे हैं तुम्हारा सिस्टोलिक प्रेशर बहुत ज़्यादा है, तो कहे क्या भैया क्या बोल रहे हो, सिस्टोलिक प्रेशर क्या होता है, तो उसको बोलो भैया आपका बीपी बढ़ा हुआ है। तो ले, ले टर्मिनोलॉजी, ले लैंग्वेज होगी अपनी, ठीक है। अवॉइड स्लैंग्स, स्लैंग्स मतलब जो शॉर्ट फॉर्म होती हैं, या जिस तरह हमने बोल दिया कि high diastolic pressure, low diastolic pressure, इस टाइप के वर्ड इस्तेमाल होते हैं, इनका इस्तेमाल ना करें ताकि पेशेंट को भी चीजें समझ में आए। बात समझ में आ गई, क्लियर है? तो elements of effective communication with patient, जब पेशेंट से आप बात करेंगे तो इन सब बातों का ध्यान रखेंगे, ठीक है। किसके लिए है ये? फार्मासिस्ट के लिए, हम लोगों के लिए है ये, ठीक है। क्लियर होगी, छह पॉइंट आप ध्यान रखेंगे। अब कम्युनिकेशन विद हेल्थ प्रोफेशनल, अब आपने पेशेंट से बात कर ली लेकिन आप हेल्थ प्रोफेशनल से भी बात करते होंगे, यानी कि डॉक्टर से बात कर रहे हैं, ठीक है। तो अब यहां पर हेल्थ प्रोफेशनल कई तरीके से हो सकते हैं, फिजिशियन हो सकता है, स्टाफ हो सकता है, दूसरा फार्मासिस्ट हो सकता है। तो तीनों के अलग-अलग कैटेगरी है यहाँ पर। Effective communication between pharmacist and physician, nurses and other pharmacist is essential. तो एक दूसरे से भी बातचीत होती है, तब आपको क्या चीज का ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो communication with the health professional, जब आप हेल्थ प्रोफेशनल से बात करेंगे तब आपकी communication skills में क्या-क्या बातें होनी चाहिए। तो देखो, जब फार्मासिस्ट फिजिशियन से कम्युनिकेट करेगा तो pharmacist physician communication often have trouble communicating, दोनों ही नॉलेज के अपने अपने ज्ञाता हैं, तो कम्युनिकेशन में कई बार ट्रबलिंग रहती है, ठीक है। बोथ आर बिजी प्रोफेशनल्स, दोनों के दोनों बिजी हैं, तो बहुत ज्यादा समय नहीं होता एक दूसरे से बात करने का। Some registered pharmacist intimidated by MD, कई बार ऐसा होता है कि जो फार्मासिस्ट होते हैं, मैं एमडी वगैरह होते हैं, डॉक्टर्स वगैरह होते हैं, वो उनको ऐसे ही डराते धमकाते, डराते धमकाने का मतलब है कि डांटते रहते हैं एक तरह से, ठीक है ना। इंटिमिडेटेड, वैसे इंटिमिडेटेड का मतलब होता है डराना धमकाना, वही है एमडी के द्वारा, जो कि नॉर्मल एक होता ही है, क्योंकि डॉक्टर्स एक हाई लेवल पर होता है, छोटी मोटी गलती होती है तो उसे डराते धमकाते रहते हैं, जो कि नहीं होना चाहिए इतना, ठीक है। तो एक पोस्ट लो है तो उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उसके बाद भी ऐसा होता है। तो दो कंडीशन तो ये आ गई। अब बी प्रिपेयर्ड, मतलब ऐसा होता है तो इसके हिसाब से आपको अपनी तैयारी रखनी है। Be prepared with specific questions और फैक्ट्स एंड रिकमेंडेशंस। आपको, क्योंकि दोनों के दोनों बिजी हो, तो भाई क्वेश्चंस, क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी पोस्ट लो है, तो आपको तैयार रहना है। जो स्पेसिफिक क्वेश्चंस है वो क्वेश्चंस आपके तुरंत या तो हाँ लिखे हुए हों या दिमाग में हो, या जो फैक्ट्स आप जो डिस्कस करने आए वो आपको होना चाहिए। And recommendations when initiating a patient care related conversations with physicians. और क्या क्या रिकमेंडेशन डॉक्टर ने अगर कोई बोली हुई है, लिख करके पहले दे रखी थी, तो वो सारी सामने होनी चाहिए, और तब आप उससे पेशेंट केयर को लेकर के तुरंत आप उनसे बात करें, ताकि फटाफट टू द पॉइंट बातें हों और कन्वर्सेशन जल्दी से खत्म हो जाए। Choose the right time and place for conversation. Right time और प्लेस, अब ऐसा क्या है राइट टाइम और प्लेस में, मान लो होता है ना कई बार बहुत ज़्यादा बिजी है डॉक्टर, किस टाइम पे फार्मासिस्ट बहुत ज़्यादा बिजी है या फार्मासिस्ट बहुत ज़्यादा टेंशन में है, तो आपको चीज़ें समझनी है कि राइट टाइम और प्लेस क्या है जब आप उनसे कोई बात कर रहे हैं। जब पेशेंट को लेकर बात करें तो ऑब्वियस बात हो तो आप रैंडम कहीं भी जा सकते हैं, कई बार कुछ और टॉपिक पे भी बात करनी होती है तो आपको सही समय और जगह देखनी पड़ती है, ठीक है। अब पता चला डॉक्टर दोपहर में उठा लंच के लिए, आपने तो लंच कर लिया था, आप चले गए बात करने के लिए, ठीक है ना। या उल्टा हो जाता कई बार, डॉक्टर ने लंच कर लिया, आप लंच करने जा रहे हैं, आपको बुला लिया गया है, तो आपको गुस्सा आ रहा है अंदर से, अरे मैं खाना खाने जा रहा था मुझे बुला लिया, ठीक है, okay. Follow the chain of command, जो चेन ऑफ कमांड है आप उसको फॉलो करेंगे, यानी कि कौन किसको कैसे ऑर्डर कर रहा है। Don't interrupt physician patient physician teaching unless needed, ठीक है ना। अगर फिजिशियन और पेशेंट, फिजिशियन पेशेंट से बात कर रहा है या टीच कर रहा है उसे, या फिजिशियन टीचिंग अनलेस नीडेड, जब तक जरूरत नहीं है तब तक बीच में फिजिशियन पेशेंट, फिजिशियन पेशेंट से बात कर रहा है, फिजिशियन टीच कर रहा है, आपको कुछ समझा रहा है, तो आप उसे इंटरप्ट ना करें बीच में अगर जरूरत नहीं है तो, ठीक है। When addressed by question listen carefully, assess information, ठीक है। <clears throat> जब क्वेश्चन बोला गया है तो आपको ध्यान से सुने, उस इंफॉर्मेशन को समझें, ठीक है, और ask additional question until clear about the situation. आपसे कोई सवाल कर दिया गया है, ठीक है, when addressed by a question, ठीक है ना, तो आपको ध्यान से सुनना है कि क्या बोल रहे हैं, क्या आपसे बोला जा रहा है, ठीक है, उस इंफॉर्मेशन को पूरा एक्सेस कर लेना है। और अगर कोई जरूरत है कि हाँ वो क्वेश्चन समझ में नहीं आया, उसमें कुछ और चीजें आपको जाननी है, तो फिर क्वेश्चन को और क्या करना है, आस्क एडिशनल क्वेश्चन, उस क्वेश्चन से रिलेटेड और क्वेश्चन पूछ लेने हैं, ताकि डाउट जो है वो क्लियर हो जाए उस सिचुएशन को लेकर के। तो कहीं ना कहीं फिजिशियन फार्मासिस्ट इसको मन से भी लिख सकते हैं, हम सबको पता है, डॉक्टर से एक बातचीत करते समय हमें क्या इन बातों का ध्यान रखना है। नाउ फार्मासिस्ट नर्स कम्युनिकेशन की बात करें, ऑफन हैव ट्रबल कम्युनिकेटिंग, यहाँ पे भी ट्रबल रहता है थोड़ा सा, क्योंकि अपने अपनी फील्ड के सब लोग हैं। Most communication occur because of error in dispensing, ज्यादातर कम्युनिकेशन इन लोगों के बीच में क्यों होता है, क्योंकि डिस्पेंसिंग में एरर हो गई है, ठीक है, नर्स ने कुछ और दे दिया है, फार्मासिस्ट ने कुछ और लिखा था, या जो भी कुछ है डॉक्टर ने कुछ और लिखा था, फार्मासिस्ट ने कुछ और निकाला, नर्स ने कुछ और दे दिया, तो इस टाइप से कुछ दिक्कत जब हो जाती है, या डिस्ट्रीब्यूशन और एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि ड्रग में, ड्रग में डिस्पेंसिंग में एरर हो जाए, डिस्ट्रीब्यूशन में एरर हो जाए, या एडमिनिस्ट्रेशन में कोई गलती हो जाए, तो उसी बात को लेकर के ज्यादातर कोई ना कोई कम्युनिकेशन होते रहते हैं। Telephone is the primary communicating media. यहाँ पर क्या है, नर्स तो भाई कहाँ है, अपने वार्ड में है, कोई दिक्कत है खट से फोन मिलाया, वो चौथी मंजिल पे है, नीचे थोड़ा कि फार्मासिस्ट से बार बार मिलने के लिए फोन मिलाया कि हाँ भाई देखो ये प्रिस्क्रिप्शन में लिखा था, आपने ये मेडिसिन दी है करके, वो बताएगा फिर उसको, ठीक है। So mutual respect, communicate clearly timely, एक दूसरे के प्रति म्यूचुअल रिस्पेक्ट रखें, कम्युनिकेट करें क्लियरली और टाइमली। क्लियर है? तो ये नर्स और कम्युनिकेशन, जो लोग वर्किंग होने तो सब बातें बड़े आराम से समझ में आ रही होंगी, अदरवाइज ये दूसरा पॉइंट हो गया। तीसरा, जब एक से ज्यादा फार्मासिस्ट होते हैं, एक फार्मासिस्ट के अंदर कई सारे फार्मासिस्ट काम कर रहे हैं, तब फार्मासिस्ट फार्मासिस्ट का कम्युनिकेशन होता है। ये क्या रहता है, clear communication of patient information during shift switch. पहला कब होगा, जब शिफ्ट स्विच हो रही है ना, आठ आठ घंटे बाद शिफ्ट चेंज होती है, तब वो एक दूसरे से बात करते हैं और सारी चीजें समझाते हैं कि यहाँ से ये था, यहाँ से अब तुम्हें संभालना है। Direct communication between consulting pharmacist and the pharmacist on the patient care team. Direct communication होता है जो कंसल्टिंग फार्मासिस्ट होता है और एक फार्मासिस्ट होता है पेशेंट केयर टीम का, तो उन दोनों के बीच में भी डायरेक्ट बातचीत होती है पेशेंट को लेकर के। Community and institutionalise pharmacist rarely communicate. जो community pharmacy यानी कि जो मेडिकल स्टोर के फार्मेसी है और जो इंस्टीट्यूशनल, इंस्टीट्यूशनलाइज्ड फार्मासिस्ट और जो किसी हॉस्पिटल वगैरह के फार्मासिस्ट हैं, इन लोगों के बीच में बहुत ही कम, रेयरली कोई कम्युनिकेशन होता है। क्लियर है बातें, बात समझ में आ गई? तो ये हो गया आपका topic communication with the health professional. ठीक है, बात समझ में आ गई। नाउ verbal communication skill, अब हम इसको थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे verbal communication स्किल को। क्लियर है स्टार्टिंग में और अब लेक्चर क्लियर हो रहा है? ओके, और ये मैं फिर कह रहा हूं वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि यही सब चीजें आपको समझनी भी है कि ये सब चीजें थ्योरेटिकल समझा रहा हूं मैं। अब जब आप फार्मासिस्ट के पेशे में जाएंगे तो आपकी ट्रेनिंग में ये सब चीजें आपको सिखाई भी जाएंगी। ठीक है, ओके। verbal communication में हमारे पास दो दे रखा है, one to one communication यानी कि हम इसको कह सकते हैं फेस टू फेस कम्युनिकेशन, और दूसरा दे रखा है टेलीफोनिक कम्युनिकेशन। ठीक है, तो समझ ले verbal communication में अगर आप फेस टू फेस कम्युनिकेट कर रहे हैं, ठीक है, तो उसका वो कंडीशन क्या रहेगी, the specific one to one situation is where pharmacist want to communicate with a person, professionals और पेशेंट। जब आप फेस टू फेस किसी से बात करें, किसी प्रोफेशनल से या किसी पेशेंट से, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, one to one communication या फेस टू फेस कम्युनिकेशन।
Here the pharmacist and person discuss and argue on important point. यहां पर क्या है, फार्मासिस्ट और वो इंसान, चाहे प्रोफेशनल हो चाहे पेशेंट हो, डिस्कस करते हैं, आर्ग्यू करते हैं किसी टॉपिक के ऊपर, वाद विवाद करेंगे on important points on spot by directly communicating with each other on the spot, ठीक है ना, ऑन द स्पॉट, वहीं बैठे बैठे आमने सामने डिस्कस करेंगे उसको। This communication help the person to understand pharmacist thoroughly. जब फेस टू फेस होगा तो जो इंसान है वो फार्मासिस्ट को अच्छे से समझ पाएगा कि क्या कहना चाहता है, by analysing his eye contact and body language. वो फार्मासिस्ट को पूरा देख सकता है, उसकी आंखों कॉन्टैक्ट समझ सकता है, तो अच्छे से हर एक चीज क्या है कम्युनिकेट हो पाएगी, उसका मैसेज फार्मासिस्ट क्या कहना चाहता है। One to one communication help in reducing the communication gap and barrier. One to one communication में क्या रहता है, कम्युनिकेशन गैप, जिसको हम पढ़ेंगे आगे जाकर के communication skills में जाकर के, कम्युनिकेशन गैप और बैरियर जो होते हैं वो काफी हद तक रिड्यूस हो जाते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे फेस टू फेस सामने सामने बात कर रहे हैं, ठीक है। Now elements of face to face communication, ठीक है। अब जब हम बात करते हैं तो उसके भी कुछ गुण होते हैं, कुछ स्किल्स हैं जो आनी चाहिए, ठीक है, या जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं लेकिन उसको थ्योरेटिकली क्या बोलेंगे वो देखो समझो। जैसे मैंने बताया था मैं टोन अपना ऊपर नीचे करता हूं बात करते हुए, तो वहां से इंसान समझ जाता है कि ये मेरे को चीज समझाना चाह रहा है कि डांट रहा है कि क्या कर रहा है ना। तो देखो elements of face to face, क्या क्या एलिमेंट्स हैं इसके। According doctor Albert Mehrabian there are three elements of face to face communication. तीन एलिमेंट्स हैं। पहला वर्ड, ऑब्वियसली बात है, शब्द तो आप बोलोगे। दूसरा टोन, जो आप अपना टोन कम ज्यादा करते हो। और तीसरा नॉन वर्बल बिहेवियर, यानी कि बॉडी लैंग्वेज और फेशियल एक्सप्रेशन, क्योंकि सामने से आप देख ही रहे हो उसे कि आई कॉन्टेक्ट कर रहा है, कि ऐसे बैठा है, कि ऐसे बैठा है, कि कान खुजा रहा है ना, सब कुछ दिख रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आप क्या शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं, उन शब्दों को बोल कैसे रहे हैं, आपका टोन क्या है, दो चीजें। और लास्ट में फाइनली क्या आ गया, नॉन वर्बल बिहेवियर आपका आ जाएगा। चलो देख लेते हैं फटाफट इनको भी बारी बारी से। तो वर्ड्स बोल रहा है in communication a speaker's words are only a fraction of his efforts. जो वो शब्दों का इस्तेमाल कर रहा है वो उसकी कोशिशों का कुछ हिस्सा ही है, ठीक है। जब verbal communication करते हैं, जैसे कि मैं इसमें verbal communication कर रहा हूं तो मेरा हाथ भी हिल रहा है, मेरा आई कांटेक्ट भी हो रहा है, मैं अपने टोन को अप डाउन कर रहा हूं, तो सब चीजें मिलके केवल मेरा बोलना ही काफी नहीं है। ये जो मैं आपसे हाथ हिला रहा हूं, टोन को ऊपर नीचे कर रहा हूं, ये सब मिल करके मेरे इस कम्युनिकेशन को इफेक्टिव बना रहे हैं। वही चीज यहां पे कहना चाह रहे हैं कि जो शब्द है वो कुछ हिस्सा ही है, वो कंप्लीट कम्युनिकेशन नहीं है। The pitch and tone of his voice, आप किस तरह से अपनी बात को रख रहे हैं और आपकी टोन क्या है, पिच है ना, आप पिच कैसे करते हैं। एंड स्पीड एंड रिदम, जल्दी जल्दी बोल रहे हैं, धीमे बोल रहे हैं, of spoken words and the pauses between those words, और शब्दों के बीच में जो पॉज लेते हैं, है ना, मेरे भी टोन में देखो अप डाउन हो रहा होगा, ठीक है। May express more than what is being communicated by words, ये सब मिल करके जो शब्द उसने पहुंचाना चाहता है, जो शब्द बोले हैं उसमें और भी ज्यादा वजन डालते हैं, उससे कहीं ज्यादा चीजों को एक्सप्रेस कर देते हैं, ठीक है।
जैसे है ना कोई चौंकता है, अच्छा अच्छा, तो इस दूसरा वाला चौंकना था, इसमें लगा कि हाँ बंदा चौंका बहुत, मतलब उसको तो कुछ पता ही नहीं था इसके बारे में, ठीक है। अब टोन ऑफ वॉइस, हम भी सब लोग कहते हैं ना तेरा टोन कैसा है बे, अच्छा ऐसे टोन में बात करोगे मुझसे, तो टोन के लिए कई बार हम लोग भी आपस में बात कर लेते हैं ना, यार दोस्तों में हो जाता है, झगड़े से हो जाते हैं। According to Mehrabian the tone of voice we use is responsible for about 35 से 40% ऑफ मैसेज, ठीक है। जो टोन होता है वो 35 से 40% की हिस्सेदारी है टोन की, कि आपका टोन कैसा है। The tone of voice represent volume, emotions and emphasis, ठीक है ना। टोन में क्या है, आप कितना तेज बोल रहे हैं, ठीक है, आपके टोन में इमोशंस छुपे होते हैं, है ना। डर लगता है, डर वाली टोन अलग होती है, डांटने वाली टोन अलग होती है, इमोशंस छुपे हुए हैं, और एम्फेसिस, आपका जोर छुपा हुआ, आप कहने में कितना जोर डाल रहे हैं, ठीक है। Now types of tone voice, तो अब हम देखने जा रहे हैं जो टोन है ना, टोन उसके प्रकार, जैसे मैंने बताया कि इसमें इमोशंस है, एम्फेसिस है, वॉल्यूम है, तो उसी के जरा प्रकार देखें तो आपका एक मोटिवेटिंग टोन हो सकता है। अब motivational tone keeps people engaged and inspires their personal as well as professional life, ठीक है। वो सामने वाले को एंगेज रखेगा, मोटिवेट करता है और इंस्पायर करता है their personal as well as professional life को। एक तरह से इंस्पायर करने का मतलब सामने वाले को क्या कर रहा है, एक तरह से मनोबल बढ़ा रहा है एक तरह का, ठीक है ना। तो ये हो गया मोटिवेशनल टोन हो गया। इंफॉर्मेटिव टोन ऑफ वॉइस, आप किसी को जब इंफॉर्मेशन देते हो तो वो टोन आपकी अलग हो जाती है। Why are some teachers highly popular, देखो क्वेश्चन भी यहाँ पे अराइज हो गया है। कुछ टीचर बहुत ज्यादा पॉपुलर हैं with the student and leave a lasting impression on their life, और वो ता उम्र उनको याद रहते हैं। कुछ टीचर्स ज्ञान सब दे रहे हैं, सबका लगभग सभी टीचर का ज्ञान एक जैसा ही होता है, लेकिन कुछ टीचर्स छप जाते हैं दिमाग में। उसी तरह यहाँ पर कह रहा है कि जो ये इंफॉर्मेटिव टोन है, आप जब इंफॉर्मेशन देते हैं वो डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार दे रहे हैं। One of, uh, one of the many reason is the their tone of voice, यानी कि अगर वो टीचर आपके दिमाग में रह गया है तो यानी कि जो उसका टोन ऑफ वॉइस था वो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में छप गया है, ठीक है। And informative tone of voice enhances knowledge, अगर इंफॉर्मेशन आप देने वाली टोन है आपकी तो सामने वाले की नॉलेज बढ़ती है, इम्पार्ट्स इंफॉर्मेशन, ठीक है, इंफॉर्मेशन पूरी तरीके से चला जाता है, इंस्पायर्स पर्सनल ग्रोथ, ठीक है ना, और एक तरह से पर्सनल ग्रोथ भी क्या होती है, इंस्पायर होती है वो। सॉफ्ट टोन ऑफ वॉइस, बहुत आराम से बात करना, ठीक है। A soft tone help to form a bond and protect relationship, है ना, बहुत आराम से बात करते हैं तो यहाँ पर आपका एक बॉन्ड स्ट्रांग होता है और जो आपके रिश्ते हैं वो मजबूत बनते हैं, ठीक है। सो रिश्ते का मतलब यहाँ पे कहीं रिश्ते शादी आदि में नहीं जा रहे हो, एक होता है ना बॉन्डिंग, जैसे दोस्ती की बॉन्डिंग होगी। फार्मासिस्ट पेशेंट का जो रिलेशनशिप है उसकी बात हो रही है यहाँ पर। Soft tone as oppose to harsh और एंग्री टोन, ठीक है। सॉफ्ट टोन हार्श और एंग्री, हार्श मतलब रूखापन और एंग्री गुस्से वाली टोन का अपोजिट है। मेक पीपल फील सेफ, और सॉफ्ट टोन में लोगों को फील सेफ होता है कि हाँ ये फार्मासिस्ट अच्छा है, यहाँ मैं सेफ हूँ।
This is why people tend to use soft tone while talking to a child. और यही वजह है कि बच्चों से हम लोग बड़े प्यार से सॉफ्टली बात करते हैं, है ना। तेजी से डांट के बात करो तो बच्चा आपसे फिर दूर भागने लगेगा। ह्यूमरस टोन ऑफ वॉइस, मजाकिया टाइप का। Keeping your speech humorous with funny stories और quotes keep the person in a positive mood. तो वो सामने वाला इंसान हंसता रहता है कि यार यार ये तो बड़ा मजाकिया है, यानी कि मेरा दोस्त, उसको फ्रेंड वाली कैटेगरी में लेके आ जाएगा। रेस्पेक्टफुल टोन ऑफ वॉइस, सामने जब आप बात करते हैं, जी सर, हाँ सर, वो हो जाएगा, जी सर, है ना, तो ये रेस्पेक्टफुल वाली बात आ गई, ठीक है ना। तो आप रेस्पेक्ट दे रहे हैं, तो रेस्पेक्ट देखो दिख जाता है कि रेस्पेक्ट दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो, ह्यूमरस है, ठीक है ना। और respectful tone enhances the quality of your communication, it convey your kindness, humanity and truthfulness. Obviously बात है, रेस्पेक्टफुल मतलब आप किसी पेशेंट को रेस्पेक्ट दे रहे हो, आप किसी अपने प्रोफेशनल पार्टनर को रेस्पेक्ट दे रहे हो, तो दिख जाएगा टोन में। तो अब बताओ बच्चों, इसमें से कौन सी चीज तो आपको नहीं पता थी, है ना। टोन ऑफ वॉइस की बात करूं सब पता था, लेकिन उसमें लिखना क्या है बस ये जानना था। हो गया काम, अब समझ में आ गई बातें। तो पढ़ लो, समझ लो, हेडिंग बस मा-, मार्क कर लेना, बाकी अपने मन से भी लिख सकते हो इसको। ओके, अब बात करते हैं नॉन वर्बल बिहेवियर, यानी कि जो हमारी हेडिंग है बॉडी लैंग्वेज, ठीक है। तो बॉडी लैंग्वेज इंक्लूड कौन कौन आ गया इसके अंदर, facial expression, the way they are standing और सिटिंग, किस प्रकार आप बैठे हो या खड़े हो, है ना, अभी जस्ट डिस्कस किया था मैंने। एनी स्वेइंग और अदर मूवमेंट, ठीक है। Gesture with their arm and hand, हाथ के साथ आपका कैसा गेस्चर है, ऐसा गेस्चर है, ऐसा गेस्चर है, जैसा मर्जी गेस्चर है। आई कॉन्टेक्ट कैसा है, ब्रीदिंग रेट कैसी है, हाँ हाँ बोलो आपकी सांसें तो नहीं ज़्यादा तेज है करके, ठीक है। स्वेलिंग और कफिंग, आप कोई चीज निगल रहे हो, खांस रहे हो, ये सब चीजें क्या करेंगी, अफेक्ट करेंगी। Now it's not what you say, it's how you say it that matters. आपने क्या कहा ये मैटर नहीं करता, आपने कैसे कहा ये मैटर करता है, that most in relaying your message, ठीक है। आप किसी से कोई बात कहना चाह रहे हो, ठीक है, आपने बोल दी, जस्ट लाइक जो मैंने एग्जांपल दिया, आप किसी को टीचर हो, आप किसी को चीज समझा रहे हो, आपने समझा दिया, लेकिन आपने किस तरीके से समझाया है ये चीज मैटर करती है, ठीक है। Now advantage of one to one communication क्या है, लेस मिसअंडरस्टैंडिंग, मिसअंडरस्टैंडिंग का काम खत्म हो जाता है, कोई दिक्कत होती है तो हम वहीं डिस्कस करके पूछ लेते हैं। इफेक्टिव है communication, develop comfort level, comfort हो जाता है काफी ज्यादा क्योंकि आमने सामने हम एक दूसरे को देख पा रहे हैं। डेवलप कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस डेवलप होता है। रिजॉल्विंग ट्रस्ट इशू, है ना, जो अविश्वास का कोई कारण होता है तो वो खत्म हो जाता है, एक दूसरे पे विश्वास इजीली हो जाता है और हम लोग कर पाते हैं। डिसएडवांटेज क्या है, not suitable for large audience, एक साथ तीन चार लोगों के साथ हम लोग नहीं कर सकते ये काम। लो रिटेंशन बाय लिसनर, ठीक है, कई बार क्या होता है इंसान सामने सुनने का इच्छुक नहीं है, या जो बातें बोली गई हैं लो रिटेंशन, वो लंबे समय तक बात दिमाग में नहीं रहती है। Not suitable for some people, taboo या रिलीजन, यानी कि कुछ लोग हैं जो सामने फेस टू फेस बात नहीं करना चाहते, इंट्रोवर्ट है, कोई फीमेल है बात नहीं करना चाहती, रिलीजियस मैटर है किसी का, नहीं बात करना है इन सब बीमारियों को लेकर के, तो ये टैबू, ठीक है ना, वो टैबू होता है, रिलीजन होता है, एक ही बात है, तो कुछ लोगों के लिए सुटेबल नहीं है, तो ये डिसएडवांटेज है। ओके, तो ये हमारा वन टू वन खत्म हो गया।
Okay, now come to over the telephone, यानी कि टेलीफोन से हम लोग जब बात करेंगे तो हमें क्या क्या चीजें ध्यान रखनी है। The way we communicate has change dramatically over the years. Intro चल रहा है पार्ट स्टार्टिंग में कि हम किस तरह से कम्युनिकेट करते हैं वो जबरदस्त तरीके से पिछले कुछ सालों में बदल गया है। Even with the introduction of technology based communication such as social networking site, telemedicine, telemedicine है ना आजकल फोन से दवाइयों की बातचीत होती है, and texting, the telephone call is still most widely used communication tool between health care providers and patient. कह रहा है कम्युनिकेशन का तरीका जबरदस्त बदल गया है ना, पहले क्या था और अब क्या हो गया है। कह रहा है even with the introduction of technology based communication, भले ही टेक्नोलॉजी बेस्ड कम्युनिकेशन आ गया है, जैसे कि सोशल मीडिया वगैरह आ गया है, टेलीमेडिसिन आ गया है, टेक्सटिंग आ गया है, लेकिन टेलीफोन कॉल जो है, फोन से बात करना आज भी सबसे ज्यादा इस्तेमाल में होने वाला टूल है, यानी सबसे ज्यादा इस्तेमाल में होने वाला चीज है टेलीफोन से between health care providers and patient. Patient और इन प्रोफेशनल के बीच में सबसे ज्यादा अगर बातचीत होती है तो फोन के द्वारा ही होती है, है ना, क्योंकि हर एक बार हर एक चीज पूछने के लिए हम लोग उसके कहाँ जाएंगे, pharmacy में नहीं जाएंगे, हम फोन कर लेते हैं। ओके, when casually और carelessly conducted telephone communication can lead to diagnostic error. अगर कैजुअली कर रहे हो आप, किसी से बातचीत कर रहे हो या केयरलेसली कर रहे हो किसी से बातचीत, तो हो सकता है जिसकी वजह से क्या हो सकता है, डायग्नोस्टिक एरर हो सकता है, यानी कि आप उसकी बात सुने ही नहीं कि उसको क्या बीमारी है, ठीक है, और आपने कोई मेडिसिन लिखी है। And misunderstanding that may culminate in professional malpractice claim, ठीक है, कह रहा है डायग्नोस्टिक एरर हो सकता है and misunderstanding that may culminate, और अगर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है फोन पे बात करते हुए, कोई बात कही समझ कुछ और लिया है, कल्मिनेट मतलब पनप सकती है प्रोफेशनल माल प्रैक्टिस में, प्रोफेशनल एरर में, ठीक है, माल प्रैक्टिस क्लेम का मतलब ये हो गया। Now creating comprehensive clear guidelines for telephone encounters with patient is critical in mitigating risk. Creating comprehensive clear guidelines for telephone encounter, हमें कॉम्प्रहेंसिव डिटेल में और क्लियर गाइडलाइंस बनानी है फॉर टेलीफोन इनकाउंटर। जो पेशेंट टेलीफोन से बात कर रहे हैं उनके लिए हम फार्मासिस्ट के पास एक डिटेल में और क्लियर गाइडलाइन होनी चाहिए कि बात करें तो करें कैसे, क्या क्या बातें करनी है, कैसे कैसे पूछनी है। With patients is critical in mitigating risk, ठीक है ना। ये जो गाइडलाइन और कॉम्प्रहेंसिव और क्लियर गाइडलाइन जो होती हैं ये क्रिटिकल होती है, निर्णायक होती है रिस्क को मिटिगेट करने के लिए, कम करने के लिए। अगर हमको प्रॉपर तौर तरीके पता है टेलीफोन से कैसे बात करनी है, है ना। अभी आप लोग कहोगे हमें तो पता है, <laughs> ऐसा नहीं होता है। अभी देखो हम सीखेंगे टेलीफोन से बात कैसे की जाती है पेशेंट से, ठीक है। Establishing practice guideline and ensure that all office and clinical staffs are trained. देखो साफ साफ कह रहा है एस्टैब्लिश प्रैक्टिस गाइडलाइन, प्रैक्टिस की गाइडलाइन, प्रैक्टिस है ना, वो एस्टैब्लिश होनी चाहिए, यानी कि पहले आपको प्रैक्टिस कराई जाएगी एंड इंश्योर that, और सुनिश्चित किया जाएगा कि all office and clinical staff, सारा का सारा ऑफिस और क्लिनिकल स्टाफ आर ट्रेंड, वो लोग ट्रेंड हो on their roles in communicating with patients by telephone. Telephone से बातचीत करते समय आपको ट्रेन होना पड़ेगा। जैसे आपने देखा हो ना, कस्टमर केयर से कॉल आते हैं, कितना प्यार से बात करते हैं ये लोग, है ना, तो ट्रेंड होते हैं ये लोग। अब protect yourself from potential liability by following these general practice. तो अब मैं यहां पर आप लोगों की टेलीफोन पे बात कैसे करेंगे उसकी थ्योरेटिकल ट्रेनिंग कराने जा रहा हूं, यानी कि ये आपका आएगा कि आप कैसे बात करेंगे, ठीक है ना। तो कह रहा है अपने आप को बचाएं पोटेंशियल लायबिलिटी, है ना। इसका पोटेंशियल लायबिलिटी का मतलब हो गया किसी प्रकार से गलती ना करें आप, ठीक है, by following this general practice, इसको फॉलो करते हुए। पहली चीज, स्माइल व्हेन ग्रीटिंग पेशेंट। अब फोन पे कैसे दिखाई पड़ेगा, हम लोग बोलते हैं ना हेलो, ऐसे बोलो हेलो हेलो सर, देखो बात समझ में आती है, है ना, स्माइल किया बंदे ने, ठीक है। तो स्माइल व्हेन ग्रीटिंग पेशेंट, तो कह रहा है स्माइल करना है, ठीक है। Research has shown that people are able to tell if you are smiling by the tone. आपकी टोन में स्माइल दिखनी चाहिए, आपका टोन ऑफ वॉइस स्माइलिंग होना चाहिए, ठीक है ना। तो ऐसे में क्या होता है, जो पेशेंट होता है आपको बातें बताएगा। Warmly express to patients that you are happy to speak with them today, और खुशी से कहें कि हमको आपसे बात करके खुशी हुई है, है ना। यही तो सिखाया जाता है ट्रेनिंग में, टेलीफोन वाला होता है ना। <laughs> नाउ ट्राइएज, ये ट्राइएज वर्ड बच्चों को बहुत ज्यादा कंफ्यूज करता है, तो उसका आगे मैंने डेफिनेशन लिख दी है। ट्राइएज का मतलब क्या है, the process of determining the priority of patients. Triage का मतलब एक प्रोसेस, ट्राइएज एक पूरी प्रोसेस जिसमें हम डिटरमाइन करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं कि पेशेंट्स की क्या प्रायोरिटी है, patient priority treatments by the severity of their condition, ठीक है, उसकी क्या प्रायोरिटी है ट्रीटमेंट को लेकर के, उसकी जो सीवियरिटी कंडीशन है, बीमारी है, उन सब चीजों को देखते हुए उसकी क्या प्रायोरिटी है, और likelihood of recovery with and without treatment, ठीक है ना। तो एक ही बात चीज होगी यहाँ पे ट्राइज में हम लोग क्या कर रहे हैं, ये और करके लिख दिया, ये लाइन लिखो चाहे नहीं लिखो, उसका मतलब यही है likelihood of recovery with and without treatment, यानी कि पेशेंट क्या चाहता है, वो उसकी क्या बीमारी है और वो क्या चाहता है, उसकी प्रायोरिटी क्या है कि वो ट्रीटमेंट से ठीक होना चाहता है विदाउट, है ना, recovery with and without treatment, यानी कि या फिर विदाउट ट्रीटमेंट मतलब नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट होता है, बिना दवाइयों के हम ऐसा करें वैसा करें, ये खाएं वो खाएं और ठीक हो जाए। तो ये जो पूरी इंफॉर्मेशन गैदरिंग प्रोसेस होती है इसको हम लोग ट्राइएज कह देते हैं। क्लियर हो गया triage? Okay, now triage and refer all critical calls to emergency service. पूरा इंफॉर्मेशन गैदर करी और इमरजेंसी सर्विस को भेज दी। Examples of critical call include abdominal. अब क्रिटिकल कॉल्स कौन सी है, कि हमें जो इमरजेंसी में भेजनी है, तुमने ट्रायज कर लिया, ये काम तो करना ही करना है। और जो क्रिटिकल कॉल है, मतलब कोई लगता है बहुत ज़्यादा दिक्कत में, तो इमरजेंसी सर्विस में उसको ट्रांसफर कर देना है। तो कौन कौन ऐसा एब्डोमिनल पेन हो रहा है, चेस्ट पेन हो रहा है, छाती के पेन में पता नहीं कौन सा पेन है, हार्ट अटैक वाला पेन भी हो सकता है, फीवर ऑफ अननोन ओरिजिन, बुखार आ रहा है पता नहीं क्यों, ठीक है, high fever lasting more than 48 hour, 48 घंटों से ज्यादा समय हो गया, बुखार बहुत तेज है, कन्वल्सन दौरे वौरे से पड़ रहे हैं, वेजाइनल ब्लीडिंग चल रही है लगातार, ठीक है ना, हेड इंजरी हो गई है, डिस, डिस्पनिया हो गया है, cast that are too tight, visual alternation, देखने में दिक्कत हो रही है, and the onset of labour, या लेबर प्रेगनेंसी का स्टार्ट हो गया है। तो ये सब क्रिटिकल कंडीशन के आती अंदर आती है और इसको इमरजेंसी सर्विस में भेज दी जाती है, फटाक से एंबुलेंस जाती है, इन लोगों को लेके आ जाती है। आगे आते हैं, Obtain as much information as possible about patients presenting complaint, ठीक है, ऑब्टेन करो, इकट्ठा करो as much as information as possible, जितना संभव हो सके about the patients presenting, patient जो रिप्रेजेंट कर रहा है, बता रहा है अपनी कंप्लेंट को, उसको ज्यादा से ज्यादा समझने की कोशिश करो। मेडिकल एंड सर्जिकल हिस्ट्री समझो उसकी, करंट मेडिकेशन समझो एंड एलर्जी समझो, allergy to help you arrive at the accurate appraisal of the patient condition, ठीक है, ये सब चीजों को समझना है जिससे कि उसकी एक्यूरेट कंडीशन को समझ सको। Listen carefully and allow the caller both the time and opportunity to ask question, उसको ध्यान से सुनो और कॉलर जिसने जो कॉल किया है उसको टाइम दो, अपॉर्चुनिटी दो, जिससे कि वो अपने भी क्वेश्चन पूछ सके, ठीक है, ऐसा नहीं कि अपनी बात करते चलेगा और उसको मौका नहीं दिया। Speak to patients clearly and slowly, उससे क्लियर बात करें और धीरे आराम से बात करें, हो सकता है सामने वाला तेज तेज आपकी बात ना समझ पाए। एंड इनिशिएट केयरफुली, और उसे समझाएं, एक्सप्लेन करें ध्यान से। Use easy to understand language, आसान भाषा का इस्तेमाल करें, फार्मेसी मतलब टेक्निकल टर्म का इस्तेमाल नहीं करना है। Avoid medical terminology, medical terminology जैसे मैंने कहा था ना अभी थोड़ी देर पहले कि डायस्टोलिक या सिस्टोलिक प्रेशर, ऐसी टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल ना करें, बताएं कि हाँ बीपी हाई है कि बीपी लो है, ऐसी बातें प्रॉपर बताएं। Now obtain the service of an interpreter if you encounter a language difficulty. अब मान लो ऐसा हो सकता है, जैसे मैंने बताया था, एक नॉर्थ इंडिया का इंसान है, एक साउथ इंडिया का इंसान है, बीच में लैंग्वेज गैप आ गया, तो बीच में आपको क्या रखना है, एक इंटरप्रीटर रखना है जो कि हिंदी की भाषा को कन्वर्ट करके साउथ की लैंग्वेज में बताएगा, या साउथ वाले ने जो बोला है उसको सुन करके वो हिंदी वाले को बताएगा, ऐसा भी होता है, ठीक है ना। Follow the Americans with Disability Act ADA requirement for patient using telephone auxiliary aids और सर्विसेज इंक्लूडिंग इंटरप्रीटर्स, ठीक है। तो कह रहा है ऐसी सिचुएशन में हमको क्या फॉलो करना है, अमेरिकन विद डिसेबिलिटी एक्ट, इसको फॉलो करते हुए चलना है, ठीक है, जब हमको इंटरप्रेटर वाली कंडीशन आएगी। क्लियर है?
ओके, अवॉइड डिस्ट्रैक्शंस, यानी कि आप जिस समय बात कर रहे हैं, यानी मोबाइल चलाएं या किसी और से बात करें, ऐसा नहीं होना चाहिए। Avoid distraction such as checking email, attending to other duties, उस समय आप कोई काम ना करें, अपना ईमेल वगैरह ना देखें, अपना फोन ना देखें, कोई और दूसरा काम परफॉर्म ना करें, दूसरी ड्यूटी ना करें। When speaking with patient, drowsiness, fatigue और distraction on the part of either party can affect the ability to communicate effectively. अगर आप ड्राउजीनेस, नींद जैसी है, थके हुए हैं, डिस्ट्रैक्शन है, on the part of either party, चाहे पेशेंट की तरफ से हो चाहे फार्मासिस्ट की तरफ से हो, किसी की तरफ से भी अगर दिक्कत आई है तो हो सकता है जो कम्युनिकेशन है वो इफेक्टिवली ना हो पाए, अच्छे से ना हो पाए। Now adhere to HIPAA. HIPAA क्या है? Health insurance portability and accountability act of 1966, ठीक है। ये क्या कह रहा है? Rules that regulation to maintain patient privacy. HIPAA क्या है? सिंपल सी बात किसके लिए है? पेशेंट्स की प्राइवेसी। भाई उसने तो अपनी सारी बात बता दी आपको, तो आप उसको प्राइवेट रखेंगे, किसी को बताएंगे नहीं, ठीक है ना। When communicating over the telephone both inside and outside of the office, मतलब ये नहीं कि आप आया और फिर आप पेशेंट का मजाक बना रहे हैं, दोस्तों से बात कर रहे हैं कि अरे ये पेशेंट ऐसा है, उसको ये दिक्कत थी, उसको वो दिक्कत थी। Okay, use a low voice when discussing protected health information. कोई अगर ऐसी चीज है जिसको कि दूसरों में शेयर नहीं करनी है तो हमें लो वॉइस में उसे थोड़ा सा धीमे आवाज में बात करेंगे कि बाजू वाला उसको ना सुन सके। And implement reasonable safeguard to avoid disclosing information to other. और वो सारे के सारे सेफगार्ड्स मतलब चीजें हम लोग अपनाएंगे जिससे कि उसकी इंफॉर्मेशन बाहर किसी के पास ना जाए, ठीक है। अवॉइड डिस्क्लोजिंग, डिस्क्लोज मतलब खोलना इंफॉर्मेशन किसी और को, to others not involve in the patient's care. जो लोग पेशेंट केयर में इन्वॉल्व नहीं है, यानी कि पेशेंट की देखरेख में इन्वॉल्व नहीं है, उनके पास उसकी इंफॉर्मेशन ना जाए, ठीक है। स्टाफ में तो कई बार देना पड़ता है हमें, जरूरी होती है। ओके, प्रिस्क्राइब और advise by telephone only when you have reviewed the patient's allergy, medication and medical and surgical history. आप पेशेंट को तभी प्रिस्क्राइब करें या एडवाइस करें कोई चीज जब आपने उसकी पूरी पेशेंट की allergy, medication history, surgical history सब समझ ली है तब। If providing new instruction to the patient such as changing of medication doses, ensure, ठीक है, क्या रहा है, if providing new instruction to the patient, अगर कोई नई इंस्ट्रक्शन पेशेंट को देनी है such as changing a medication doses, मान लो उसे बताना कि आपकी जो डोजेस चल रही थी उसको आपको चेंज करना है, तो इंश्योर करें understanding by asking the patient to repeat the instruction back to you. तो आप कहेंगे जो मैंने आपको बोला है ना, बताओ डोज कैसे लेनी है मेरे को बोलो पहले, तो पेशेंट वहां से रिपीट करेगा, तब आप कहेंगे हाँ ठीक है जो मैंने बताया आपने समझ लिया। Document the patient understanding in the medical और डेंटल रिकॉर्ड, और पेशेंट ने जिस बातें जो समझ ली हैं उसको डॉक्यूमेंट कर देना, लिख लेना है, जिससे कि क्लियर हो जाए कि हाँ उसने ये बात समझी है और मैंने ये बात उसे समझाई थी। क्लियर है बातें? तो देख रहे हो टेलीफोन कितना आसान नहीं है। तो ये सब बातें हमको टेलीफोन में क्या रखनी है, समझनी है, और ये सारे पॉइंट आपको देने पड़ेंगे टेलीफोन के बारे में जब आप लिखेंगे। क्लियर है?
ओके, नाउ नेक्स्ट पॉइंट है accept a third party description of medical और dental condition only when you have confidence in that person competence to describe what he और she sees. वो कह रहा है accept a third party description. मान लो एक इंसान बेहोश पड़ा हुआ है और दूसरा इंसान उसको डिस्क्राइब कर रहा है पेशेंट को कि भैया देखो ऐसा है, एक इंसान ऐसा पड़ा हुआ है, ये दिक्कत है। तो कह रहा है accept third party description of medical और dental condition only when you have confidence in that person's competence to describe what he or she sees. वो क्या देख रहा है, ठीक है, क्या वो उसको सही क्लियरली बता पा रहा है, तो ही उसके ऊपर भरोसा करें। If descriptions are unclear the patient may require an office visit. अगर डिस्क्रिप्शन सही से समझ में नहीं आ रहा, लग रहा है कि यार कुछ गड़बड़ है, सही से बता नहीं पा रहा है, तो उसको ऑफिस विजिट करवानी पड़ेगी। Make prompt referral if the patient call concerns a medical और dental problem that is outside your expertise. मान लो वो आया पेशेंट तुम्हारे पास और वो तुमको लगता है कि मेरे समझ के बाहर है, ये तो थोड़ी सी अलग चीज पड़ गई, तो तुरंत कॉल करेंगे प्रॉम्प्ट, है ना। Make prompt referral if the patient, uh, call concerns a medical और डेंटल प्रॉब्लम। अगर उसने कॉल करी है और आपको लगता है ये जो कंडीशन बता रहा है उसके बाहर की बात है, तो रेफर करेंगे तुरंत कि भाई इसके पास जाओ, यहां कॉल करो, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्या है, confirm that pharmacist understand all doses and instructions for drug prescription given by telephone. Confirm करें कि फार्मासिस्ट ने सारी चीजें समझ ली हैं, डोज वगैरह and instruction for prescription given by telephone. Spell out any similar drug name and use individual number for doses, ठीक है ना। Confirm that pharmacist understand all doses, ये कंफर्म करें कि फार्मासिस्ट ने सारी डोज समझ ली है, है ना। फार्मासिस्ट समझ लिया मतलब कौन बोल रहा होगा यहाँ पे, डॉक्टर बोल रहे होंगे। And instructions for drug prescription given by telephone. अगर प्रिस्क्रिप्शन टेलीफोन से दिया जा रहा है फार्मासिस्ट को कि पेशेंट को ये दवाई दे देना, ऐसे ऐसे दे देना, ठीक है ना, तो ये कंफर्म करना है कि क्या उसने समझ लिया है। जैसे कि spell out any similar drugs names and use individual number for doses, such as, क्या अगर एक जैसे ड्रग के नाम है तो उसको बोलना है मुंह से, जैसे कि फाइव जीरो फॉर फिफ्टी, तो फिफ्टी ना बोल के हम बोलेंगे लिखो फाइव जीरो, ठीक है। Include the reason for the use of the drug, drug का यूज का रीजन लिखें। Insist that pharmacist repeat the information, और इंसिस्ट करें कि फार्मासिस्ट को कि जो जो मैंने तुमको बोली है इंफॉर्मेशन वापस मेरे को बोलो, back to you. Do the same with facility personnel who take your telephone order, ठीक है। यही सारी एक्टिविटी आपको करनी है फैसिलिटी पर्सनल के साथ जो आपका ऑर्डर ले रहा है। A safer approach is to use electronic prescription और fax the medicine order. Safe approach क्या है, उसके बाद फैक्स कर दो या रिटर्न में लिख करके सीधा ना, आजकल क्या बोलते हैं व्हाट्सएप कर दो, खैर व्हाट्सएप लीगल नहीं होता है, तो जो उनके तरीके हैं, यहाँ से प्रिंट मारा, मेल किया और वहां पे प्रिंट आउट निकल आया, वो सबसे सेफ रहता है। क्लियर है। Now verify and document the patient adherence with telephone.
Verify and document the patient adherence with telephone advice through a follow up contact to ensure continuity of care. तो यहाँ पे क्या करना, वेरीफाई करना है डॉक्यूमेंट पेशेंट एडहेरेंस, उसको डॉक्यूमेंटेशन कर देना, वेरीफाई करना है with telephone advice through a follow up contact, उसको आप कॉल करके बार बार, बार क्या करेंगे, फॉलो अप करेंगे, दवाई टाइम से खा रहे हो नहीं खा रहे हो, ठीक है, और इंश्योर कंटिन्यूटी ऑफ केयर, और सुनिश्चित करेंगे जो केयर है वो लगातार हो रही है। क्लियर है? नाउ इसी टेलीफोन में जब हमने बातचीत कर ली है ना, तो कई बार क्या होता है, क्या बातचीत हुई है हम लोग कई बार भूल जाते हैं, उसका कोई प्रूफ नहीं है, तो डॉक्यूमेंटेशन हम लोग क्या करेंगे, चीजों को लिख लेते हैं। तो क्या कह रहे हैं, disagreement about what was said during telephone conversation can be a major problem in professional malpractice cases. Disagreement what was said, क्या कहा गया और क्या समझा गया या सुना गया। तो हम लोग क्या करते हैं, follow this documentation process to mitigate this risk. हम एक डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस फॉलो करेंगे जिससे कि ये चीज ना हो कि क्या कहा गया है और क्या समझा गया है। क्या करेंगे, document all patient telephone conversation in the medical और डेंटल रिकॉर्ड। जितने भी पेशेंट की कॉल आती है नाम के साथ, सब कुछ आप रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। Include the date and time of each contact and when follow up is completed. Date time mention करेंगे और कब फॉलो अप कंप्लीट हो गया उसका। Record all details immediately about the information you receive. जो भी वहां से इंफॉर्मेशन आ रही है वो सब रिकॉर्ड लिख लेंगे, ठीक है। व्हाट यू एडवाइस, क्या आपने एडवाइस दिया वो भी लिखेंगे कि आपने क्या कहा उसको करने के लिए। And the orders you gave, जो आपने उसको इंस्ट्रक्शन दिए वो भी लिखेंगे। This action is specially important when a telephone call occur after office hour और ऑन ए वीकेंड। ये कब बहुत ज्यादा जरूरी हो जाते हैं, जब आप मान लो कहीं बाहर हैं, भाई पेशेंट तो पेशेंट है, कॉल कर दिया उसने, आप भले अपने घर पे हो तो उसने कॉल कर दिया तो आपको समझाना तो पड़ेगा, है ना। तो उस, उस समय तो बहुत ही जरूरी, क्योंकि उस समय आप अपने ऑफिस में है ही नहीं या कहीं छुट्टी पर है, तो उस समय ये बहुत जरूरी है कि आप डॉक्यूमेंटेशन करें, चीजों को, हर एक चीज को नोट कर लें, क्योंकि उस समय आप छुट्टी पर हैं या घर पे हैं, भूल जाएंगे बाद में क्या बातें हुई थी, ठीक है। Include tracking and follow up to ensure that callers question and problems are resolved and documented. Include tracking, track करते रहें एंड फॉलो अप करते रहें, तो ये सुनिश्चित करने के लिए कि कॉलर्स के को जो क्वेश्चंस थे एंड प्रॉब्लम्स रिजॉल्व हो गए हैं और डॉक्यूमेंटेशन उसका हो गया है। क्लियर है? तो देखने में बहुत छोटी चीज और लिखने में बहुत बड़ी चीज, ठीक है ना। तो ये भी डॉक्यूमेंटेशन भी होता है। अब आगे आते हैं हम लोग, ये देख लेते हैं एडवांटेज और डिसएडवांटेज ऑफ टेलीफोन कम्युनिकेशन। क्या क्या एडवांटेज है? You get immediate feedback to things you say. Advantage क्या है? तुरंत फीडबैक मिल जाता है, ठीक है। डिसएडवांटेज क्या है? The person must be available to take your telephone calls. अच्छा, एक एक करके कर लेते हैं। एडवांटेज, फीडबैक तुरंत मिलता है। The conversation is relatively private between you and the caller. Conversation private रहती है, किसी तीसरे को बात पता नहीं चलती है। Although others might be able to hear what you are saying, ऐसा हो सकता है कि दूसरा सुन ले कि आप क्या कह रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं प्राइवेट है आपके उसके बीच में। You can call someone anywhere on the planet. आप पूरी प्लेनेट पे कहीं पे भी किसी को भी कॉल कर सकते हो, <laughs> ठीक है। Calls can made 24 hour a day, 7 days a week, कभी भी कॉल कर सकते हो। Internet based call can be free, जो इंटरनेट कॉल होती है वो फ्री है, ये भी एक एडवांटेज है। Internet calls within a business are usually free of charge, ठीक है। जो बिजनेस के अंदर इंटरनल कॉल्स होती है, इंटरनल कॉल्स जो बिजनेस के अंदर मतलब है ना, इंटरनल कॉल्स होती हैं, डॉक्टर ने फार्मासिस्ट को कॉल किया तो वो जो इंटरनल कॉल होती है वो तो फ्री ऑफ कॉस्ट होती है, इंटरकॉम होता है। मोस्ट पीपल हैव टेलीफोन, आजकल सबके पास टेलीफोन है। No specialist equipment is needed, इसके लिए कोई खास अलग से स्पेशलिस्ट इक्विपमेंट, स्पेशल इक्विपमेंट नहीं चाहिए। If there is a, answer phone, if there is a answer phone you can leave a message, है ना, आंसर फोन होता है, देखा मूवी देखते हैं, बीप सुनने के बाद आप अपना मैसेज छोड़ दें, है ना, तो बीप सुनने के बाद मैसेज वो छोड़ देता है। If the person is not available to take your call, आप अपना मैसेज छोड़ सकते हैं कि ऐसी ऐसी दिक्कत है, वो बाद में सुन लेगा। नाउ डिसएडवांटेज देखते हैं। पहला यही हो गया, person must be available to take your phone. Call करो, वहां पे इंसान नहीं है तो फोन उठेगा ही नहीं। The line might be engaged when you call, so you can't speak to the person when you want. कई बार ऐसा होता है लाइन इंगेज है, कॉल कर रहे हो, आपने कहा हम दो मिनट बात करेंगे, तब तक वो किसी और से कॉल करने लगा, फिर किया, फिर इंगेज आ रहा है, तो लाइन कई बार इंगेज होती है। You generally have to pay for every minute, ठीक है ना। जहां इंटरनेट कॉल फ्री है, लेकिन आप नॉर्मल कॉल करते हैं तो आपको हर एक मिनट का चार्ज पड़ता है, ठीक है। इन केस ऑफ मोबाइल और ओवरसीज कॉल, और अगर मोबाइल पर हो या आप एसटीडी कॉल कर रहे हो, सॉरी आईएसडी कॉल कर रहे हो ना overseas, that can be expensive, और ये महंगी भी होती है। यहाँ बैठ करके आप किसी दूसरी कंट्री में कॉल करेंगे तो महंगी होती है। There might be noise और interference so that quality of a call could be poor. आसपास में शोर हो सकता है या किसी और प्रकार का इंटरफेरेंस हो सकता है, जिससे कि क्वालिटी ऑफ वॉइस क्या है, पुअर हो सकती है। With mobile call you might move out of the range of the transmitter and so the call get cut. Mobile लेकर के टहलते हुए चले गए कहीं दूर। अच्छा मैं आ रहा हूँ, मैं दिख रहा हूँ, अच्छा मैं भी बाहर निकल गया, अच्छा आ गया, देखो मैं भी आ गया, मैं भी नेटवर्क में आ गया, ठीक है। ऐसी तो होता है, हाँ सुनाई दे रहा है, अब आ गई आवाज आ गई, तो ऐसा हो सकता है। You can not see each others body language so lot of the non verbal communication is lost. आप एक दूसरे की बॉडी को तो देख नहीं सकते हैं, तो नॉन verbal communication यहाँ पे खत्म हो जाता है। It is not easy to make a record of what is said during a call, things might be forgotten और मिस इंटरप्रीटेड। आप हर एक चीज को लिख नहीं सकते हैं ना, कहीं कहीं मार्केट में कहीं कहीं और है, तो कई बार आप उसे भूल सकते हैं। With standard telephones only spoken information can be exchange. अगर स्टैंडर्ड टेलीफोन है तो आप केवल स्पोकन है ना, जो स्टैंडर्ड अपना होता है ना उठाया, आप सिर्फ केवल बात कर सकते हैं। यू कांट सेंड फाइल्स, आप फाइल नहीं भेज सकते हैं। Smartphones however do have this facility, smartphones में ये फैसिलिटीज है कि आप फाइल वगैरह भेज सकते हैं, ठीक है। स्टैंडर्ड फोन मतलब जो है ना उठाते हैं इस तरीके से, हेलो, बस बेटा थोड़ी देर और, थोड़ी देर और, बस थोड़ा सा लेंदी हो गया, अब क्या करें, सारी चीज बतानी तो है ही, इसको फास्ट फॉरवर्ड करके देख लेना, ठीक है। खैर इसको मैं लास्ट में बोल रहा हूँ, पहले बोलना चाहिए था, ठीक है। बेसिक बेसिक बातें हैं, थोड़ी देर और बस खत्म हो रहा है अभी। देखो रिटर्न कम्युनिकेशन स्किल पे आ जाते हैं फटाफट हम लोग। तो रिटर्न मतलब चीजें अब लिख करके हम बात करेंगे। तो क्या कह रहा है, all forms of professional writing require clarity and precision. Professional writing जो होती है जितनी प्रकार की, वहां पे क्लैरिटी होनी चाहिए और प्रिसीजन, सटीक, सटीकनेस होनी चाहिए, ठीक है। Short sentences and paragraph, simple words and sentence structure are among the most important qualities of the best writing. यानी कि जब लिखते समय आपको छोटे-छोटे सेंटेंस लिखने हैं, छोटे-छोटे पैराग्राफ लिखने हैं, सिंपल शब्दों का इस्तेमाल करना है, सेंटेंस आपके स्ट्रक्चर होने चाहिए, टूटे-फूटे सेंटेंस नहीं होने चाहिए। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वालिटीज हैं बेस्ट राइटिंग की। Words need to be chosen carefully, जो शब्द आप लिखेंगे बहुत ध्यान से चुने, विथ करेक्ट ग्रामर, ग्रामर आपके सही होनी चाहिए, ऐसा ना हो, है ना। कई बार बच्चे क्या होता है, लिखना तो सही चाहते हैं, लिख कुछ और आते हैं, है ना। ये मैंने अपनी लाइफ में फेस किया। बच्चा लिखना चाहता है, उदाहरण के लिए श्याम खाना खाता है, इसकी इंग्लिश में ट्रांसलेट किया खाना खाता है श्याम को, पूरा अनर्थ कर दिया, अर्थ का अनर्थ हो गया, ठीक है, हो जाता है, तो इससे बचें। Words need to be chosen carefully with correct grammar, easily legible grammar, easily legible, अच्छी हैंडराइटिंग में हो, ठीक है, और अच्छे फॉन्ट में हो, एंड फॉर्मेट में हो अच्छे, and structure that are clear, ऐसा स्ट्रक्चर जो कि क्लियर कट दिखाई दे, एसेसिबल एंड इफेक्टिव, उसको हर कोई एसेस कर सके और वो इफेक्टिव होना चाहिए। Written message require a logical structure which may be similar to the one suggested for verbal message earlier. तो कहना written message require a logical structure, यहां पे भी एक लॉजिकल स्ट्रक्चर होता है विच मे बी सिमिलर, जो कि बिल्कुल सेम वैसा ही होता है जो कि हमने सजेस्ट किया था वर्बल मैसेजेस के लिए। एक पूरा स्ट्रक्चर होता है किसके बाद क्या करना है, लिखना है। There should be a brief and thorough introductory summary outlining the purpose of communication. Starting में थोड़ा सा समरी रहती है और क्या पर्पस है कम्युनिकेशन का वो स्टार्टिंग में लिखा रहता है, तो समझ है ना, इंटरेस्ट बन जाता है कि अच्छा इस टॉपिक के बारे में सारी चीजें हैं आगे। The idea should be presented in clear logical structure with sub heading. Heading के अंदर सब हेडिंग्स हो सकती है, आगे क्लियर कट होनी चाहिए सारी चीजें, ओवरऑल बात ये। Lastly a concluding summary repeating the main message should be written. Last में अगर बहुत लंबा पैरा है तो लास्ट में एक छोटी समरी होनी चाहिए जिसमें कंक्लूजन होना चाहिए और उस मैसेज को छोटे से दो चार लाइनों में रिपीट कर देना है। क्लियर हो गया? तो ये था अपना रिटन कम्युनिकेशन स्किल। इसमें कुछ खास नहीं है तो मन से बना के भी लिख दोगे। Now guidelines for writing medical record notes. अब रिटन कम्युनिकेशन स्किल तो सीख ली, वो क्यों चाहिए हमें? वो हमें इसलिए चाहिए क्योंकि हम मेडिकल रिकॉर्ड्स रखना चाहते हैं लिख करके, है ना, रिटर्न, रिटर्न में रहते हैं। तो क्या करना है हमको? यूज ब्लैक इंक, काली इंक का इस्तेमाल करना है। Write clearly and legibly, clear cut लिखना है, लेजिबली स्पष्ट रख-, लिखना है। Label notes with specific descriptive heading, notes वगैरह उसमें लगाए जाएंगे जहां पर डिस्क्रिप्टिव हेडिंग होगी।
ठीक है ना। लेबल नोट्स, ठीक है, provide the date and time of the notes, वो नोट्स कब लगाए गए हैं उसका डेट और टाइम लगाना है। Document the fact and avoid making unsubstantiated judgement, जो फैक्ट्स हैं उनको डॉक्यूमेंट करोगे और किसी भी टाइप का जजमेंट से बचोगे वहां पे, अन जो कि मतलब का नहीं है ऐसा कोई जजमेंट वहां पे नहीं दोगे अपना। Organise the information using S O A P, SOAP, यानी कि हमें जो अपनी इंफॉर्मेशन देनी है वो सब्जेक्टिव हो, ऑब्जेक्टिव हो, असेसमेंट हो, प्लान के साथ हो। तो एस ओ पी को फॉलो करते हुए हमें अपना क्या रखना है, इंफॉर्मेशन रखनी है और फ्री स्टाइल फॉर्मेट होना चाहिए। Sign the note at the end of the note with name and title, किसने लिखा है उसका नाम और टाइटल, फार्मासिस्ट है क्या है वो होना चाहिए। नाउ इसके एडवांटेज डिसएडवांटेज की बात कर लें अगर हम लोग, तो क्या कह रहा है ये, This method of communication is entirely accurate since it is open for verification and it is also for authentication. This method, ये जो मेथड है कम्युनिकेशन का, is entirely accurate, ये एकदम सही होता है क्योंकि it is open for verification, इसको वेरीफाई किया जा सकता है, रिटर्न में है ना तो कोई भी देख सकता है, वेरीफाई कर सकते हैं। And it is also for authentication, उसे ऑथेंटिकेट भी किया जा सकता है, मोहर वगैरह सील लगा के हाँ हमने पढ़ा ये सही है, ठप्पा लग गया, ठीक है। फिर तो एडवांटेज देख लेते हैं पहले। For specific area like organisational objective rules and regulations only written communication is effective. तो यहाँ थोड़ा सी बात आ रही है कि अगर जैसे ऑर्गेनाइजेशन होती है बड़ी बड़ी, वहां पे केवल रिटर्न में ही लिखी हुई सारी चीजें होती हैं, जैसे कि वहां के जो ऑब्जेक्टिव होंगे उस ऑर्गेनाइजेशन का, उसमें क्या रूल्स रेगुलेशंस चलाए जा रहे हैं, वो सब रिटर्न फॉर्मेट में होते हैं। In this method of communication the receiver can read the message. यहां पर क्या जो रिसीवर है, एक तरह से जो पेशेंट होगा, वो क्या है, मैसेज को रीड कर सकता है as many time as they want to get a clear understanding of the message. जितनी मर्जी दफा उतनी बार पढ़ ले, अच्छा ये लाइन समझ में आया फिर पढ़ूंगा, अच्छा ये लाइन समझ फिर पढ़ूंगा, जितनी मर्जी बार पढ़ ले, कोई दिक्कत नहीं है। Written communication can be preserved for a long time. Written communication को हम लंबे समय तक प्रिजर्व कर सकते हैं, मतलब रख सकते हैं संभाल के। And if needed in the future it can also be used as a legal document. और अगर भविष्य में जरूरत है तो लीगल डॉक्यूमेंट के तौर पर हम दिखा सकते हैं, देखो भैया लिखा हुआ था, मोहर लगी हुई है, सब कुछ है, रिटर्न में है, ठीक है। In this method of communication the information to be transmitted goes through lies less distortion since it is in written format. कह रहा है इस मेथड में जो कम्युनिकेशन होती है, आ, इस जो मेथड है कम्युनिकेशन का, the information to be transmitted, जो इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट की जा रही है, भेजी जा रही है, गोज थ्रू लेस डिस्टॉर्शन, उसके अंदर डिस्टॉर्शन यानी कि फेर बदल के चांस कम है, क्योंकि रिटर्न में है ना, उसमें एक्स्ट्रा जोड़ोगे तो दिख जाएगा। Since it is in written format, उसमें कोई इरेज करोगे तो समझ में आ जाएगा यार मिटाया हुआ है, तो उसमें आपको छेड़खानी नहीं कर सकते हो, ये इसका फायदा है। Now disadvantage, in this method of communication it is difficult to maintain secrecy since everything is documented. यहाँ पे प्राइवेसी खत्म होगी, जो देखेगा पढ़ लेगा उसे, किसी के हाथ में पड़ गया तो। In this method of communication the feedback procedure is quite delay. जो फीडबैक प्रोसीजर है यानी कि जो आपको कैसा लगा वो काफी लेट हो जाएगा, रिटर्न में है, पढ़ा है, फिर वो अपना फीडबैक भेजेगा, वो भी लिख के भेजेगा, तो टाइम लगता है।
Written communication is quite expensive and very time consuming, है ना, एक्सपेंसिव होता है, लिखना पड़ता है, पेपर खर्च होता है, पेन खर्च होता है और काफी लंबा समय लगता है इसमें, ठीक है। This method of communication has a limited reach since it is only be access by the educated people. इसकी रीच लिमिटेड है। एक अनपढ़ इंसान, इलिटरेट इंसान से हम बात तो कर सकते हैं, लेकिन कोई चीज लिख के दे दी तो उसे लिख के समझ नहीं पाएगा, है ना। देयरफॉर इसकी रीच जो है लिमिटेड है, since it can only be accessed by educated people and not by uneducated people. जो लोग पढ़े लिखे हैं वो लोग तो समझेंगे इसको, लिखे हुए को, जो पढ़ा लिखा नहीं है वो इसको नहीं समझ पाएगा। Written communication is less flexible since it need to be formal and maintain specific protocol while writing. इसमें उतनी फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, मतलब हम जब बातचीत करते हैं तो कोई भी बात कहीं भी घुमा सकते हैं, इसमें नहीं भैया, जो कायदे कानून है उतने में ही लिखना है, वैसा ही लिखना है, तो फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। Since it need to be formal, इसको फॉर्मल होना है, डेट और ये पड़ेगा ये पड़ेगा, बस इससे ज्यादा कुछ फालतू नहीं, ठीक है। And maintain the specific protocols while writing. Protocols मतलब जो लिखने के तरीके हैं हमको वही फॉलो करने हैं, उसके अलावा कुछ भी एक्स्ट्रा हम उसमें नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज हो गए रिटर्न कम्युनिकेशन का। तो रिटर्न उसके ऊपर नोट्स आएगा तो ऊपर उसका जनरल इंट्रो हो जाएगा, यहाँ पर जनरल गाइडलाइन हो जाएगी कि किस तरह से नोट्स लिखे जाने हैं। और ये अपना लेक्चर नंबर यानी चैप्टर नंबर 4 का लेक्चर नंबर 1 फिनिश हो जाता है। थोड़ा सा लेंदी था, इसके अंदर सारे चैप्टर, अ, टॉपिक मेन मेन कवर कर दिए। इसके बाद एक लेक्चर और आएगा, वो भी उसके बाद चैप्टर हमारा ये वाला खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। तो बेटा नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आएगी तो ये अपना मस्त मस्त वाला ऐप है, आप इसका यूज कर सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज जो हमेशा बोलता हूं, रिवाइज करते रहें, रिवाइज करते रहें, पहले पढ़ें और फिर रिवाइज करें। ओके, ऑल द बेस्ट।